नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आइए आज के इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कक्षा दसवीं के राजनीति शास्त्र का पहला अध्याय का पाठ्य प्रश्न उत्तर। बच्चों, इससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप लोग civics का पहला अध्याय का वीडियो नहीं देखें तो भैया देख जरूर लीजिएगा, क्योंकि आजकल देखते हैं कि बोर्ड में जो है आपके परीक्षा में जो है ज़्यादातर किताब वाला जो प्रश्न पूछा जाता है, किताब से ही प्रश्न पूछा जाता है कि नहीं। जो अध्याय है, अध्याय के अंतर्गत जो प्रश्न उठते हैं वही प्रश्न आप लोग को बोर्ड परीक्षा में ज्यादातर पूछे जाते हैं। लेकिन भैया आज जो हम आपको बताएंगे civics का जो पहला अध्याय आप लोग का है लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी, इस अध्याय के अंतर्गत जितने भी प्रश्न उत्तर है, चाहे ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो या दीर्घ उत्तरीय हो या लघु उत्तरीय प्रश्न हो, सभी प्रश्न को इसी वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं। लेकिन हाँ, आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप जो है इससे अगर ये वीडियो देख रहे देख लीजिएगा, और हाँ हो सके तो आप लोग इस अध्याय का भी वीडियो जरूर देखिएगा, एकदम जबरदस्त तरीका से आप लोग को समझाएं। ओके, आ जाओ भाई, सभी प्रश्न का उत्तर करेंगे और एक ही एक ही वीडियो में पूरा अध्याय में जो भी प्रश्न है सभी को इसी वीडियो में हम लोग देख लेंगे। यहाँ पे एक चीज मैंने आप लोग के लिए लिखा है कि रिवीजन के बिना ना डिवीजन संभव नहीं है, इसलिए आप लोग निरंतर क्या करें, रिवीजन करें, और रिवीजन कीजिएगा ना तो डिवीजन का जरूरत नहीं पड़ेगा, खुद आ जाएगा, ठीक है। और डिवीजन जो होता है फर्स्ट डिवीजन वो नहीं लाना है, अच्छा नंबर लाना है ताकि लोग देखे, नंबर देख के लगे ना भैया नंबर है कहे। ओके चलो भाई शुरू करें। तो हुआ था कि इस अध्याय जो मैंने आप लोग को ये अध्याय पढ़ाया था, इस अध्याय पढ़ाने के बाद आप लोग का मैं क्लास नहीं ले सका। बहुत सारे बच्चों को पता होगा कि मेरा थोड़ा सा तबीयत जो है इधर उधर बिगड़ गया था, है कि नहीं पता? ओके चलो भाई अब शुरू कर लेते हैं इस अध्याय को, जितने भी प्रश्न उत्तर है सबको हम लोग इसी वीडियो में देख लेते हैं। आइए समझते हैं बच्चों, यहाँ पे ध्यान देना, हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती है, क्यों? बच्चों सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस प्रश्न को ही समझते हैं और उसके बाद उत्तर को भी समझेंगे, ताकि बोर्ड परीक्षा में ना किसी प्रकार की आप लोग को तकलीफ ना उठाना पड़े, ठीक है। पहले प्रश्न समझिए उसके बाद उत्तर। देखो भाई यहाँ पे सामाजिक विभिन्नता क्या होता है सर, बच्चे के मन में सवाल आया होगा कि सर सामाजिक विभिन्नता क्या होता है। तो भैया अपने भारत देश में सभी धर्म, सभी जाति, सभी समुदाय के लोग रहते हैं, अलग अलग समुदाय के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब। उसके बाद भी जाति, हिंदुओं में बहुत सारी जाति है, मुस्लिम में बहुत सारी जाति है, है कि नहीं है, है कि नहीं? तो ये क्या है, सामाजिक विभिन्नता है। और यहाँ पे कह रहा है कि सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेता है।
क्यों? तो सामाजिक विभिन्नता आप लोग समझ गए। अब सामाजिक विभाजन समझिए। विभाजन मतलब क्या हो गया? अलग। क्या भारत जो है सभी जाति सभी धर्म के लोग रहते हैं कि नहीं रहते हैं? तो इसका मतलब भारत में अलग अलग क्षेत्र बना हुआ है? नहीं बना हुआ है। बना हुआ है जी, अलग अलग क्षेत्र बना हुआ है? नहीं बना है। मतलब बंटवारा, क्षेत्रीय बंटवारा को क्या बोलेंगे? विभाजन बोलेंगे, है कि नहीं? तो हमारे भारत में सभी संप्रदाय सभी धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है सभी भारत में ही रहते हैं, उनके लिए अलग देश नहीं बनाते हैं, है कि नहीं? समझिए फिर से यहाँ पे कि हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेता है, क्यों? समझ में आ गया? आ जाओ भाई, उत्तर भी समझ लो। हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेता है, क्योंकि क्योंकि सामाजिक विभाजन का कोई आधार नहीं होता। जो व्यक्ति जिस जाति जिस समुदाय में जन्म लेता है वह उसी जाति या समुदाय का हो जाता है। कभी-कभी दो अलग-अलग समुदाय के लोगों का विचार अलग हो सकता है। भैया एक यहाँ पे बात समझना, अभी हम यहाँ पे एक और चीज कंप्लीट करवाता हूं आप लोग का। जो हिंदू है, हिंदू जो है भारत में कितने प्रतिशत? अस्सी प्रतिशत। मुस्लिम, मुस्लिम जो है, मुस्लिम आप लोग का कितना हो गया? अरे भैया क्या ना गलती लिखा गया क्या? चलो एक सेकेंड, अरे तेरी पूरा उड़ गया भाई। <laughs> चलो चलो देख लेते हैं। हिंदू आप लोग का कितना प्रतिशत? अस्सी प्रतिशत भारत में, ठीक है। मुस्लिम देख लो, मुस्लिम कितने प्रतिशत है? पंद्रह प्रतिशत। और अदर जो है सिख ईसाई जो है कितने है? सिख ईसाई कितने है? पांच प्रतिशत है, ठीक है। लेकिन सब कहाँ रह रहे हैं? भारत में ही रह रहे हैं। कहाँ रह रहे हैं? भारत में ही रहे हैं। हो सकता है कभी-कभी, कभी-कभी दो दो अलग-अलग समुदाय का जो है विचार अलग होगा, परंतु उसका हित जो होता है समान होता है। ओके, तो देखो भाई यहाँ पे देखा, एक एग्जाम्पल के थ्रू आप लोग को समझाएंगे। हिंदू है और इधर मुस्लिम है, ठीक है। अब मान लो किसी भी कारण बस हिंदू के घर में आग लग जाती है, तो क्या हिंदू और मुस्लिम ये आग को देखेगा या अपने अलग अलग विचार को देखेगा? नहीं देखेगा। ये जो है मुस्लिम भाई भी आके हिंदू के घर को बचाएंगे, उसके सामान को सुरक्षा देंगे, ताकि कभी भी, और दूसरी बात कि कभी मुस्लिम भाई पे कभी किसी भी प्रकार का आपदा आ गया, विपदा आ गया, तो क्या हिंदू भाई उनका सपोर्ट नहीं करते हैं? करते हैं। उनके सुख दुख में हमें रहना पड़ता है और वो लोग भी हमें सुख दुख में आते हैं, काम करते हैं, हमारे सुख दुख में वो भी रहते हैं, है कि नहीं? लेकिन कभी-कभी इस चीज़ को ना नेता लोग इतना अथी कर देते हैं, बाबा नेता वगैरह सब जो है, कि हिंदू मुस्लिम एक दूसरे के लिए नफरत पैदा कर रहे हैं।
है कि नहीं, पैदा कर रहा है। लेकिन यही गलत लगता है अपने भारत देश के अंतर्गत कि हिंदू मुस्लिम को हमेशा नेता लोग टारगेट लेता है लड़ाने का। काहे लड़ाते हैं भाई? चलो, तो अलग-अलग समुदाय के लोग का अलग-अलग विचार होता है, परंतु उसका हित जो होता है समान होता है। अब मान लो इसको अलग-अलग नहीं, विभाजन का मतलब क्या हो गया? विभाजन का मतलब बांट तो नहीं देंगे, लड़ाई हो गया, ठीक है। मान लिया जाए लड़ाई हो गया। अब मान लिया जाए अगर जाति के लिए, जाति में हम आपको समझाते हैं, मान लिया जाए यादव जी हैं, यादव जी हैं, ठीक है, यादव जी हैं, और इधर देखो मान लिया जाए कोनो जाति लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं मानना आप लोग, इधर देखो पासवान है, ठीक है। अब ये दोनों में विवाद हो गया, दोनों में लड़ाई हो गया, तो इसका मतलब ये की कहेंगे, यादव जी कहेंगे तुम अपना देश बना लो, तुम अपना राज्य बना लो, अलग नहीं हो सकता है, रहेगा एक ही जगह, फिर लड़ेगा झगड़ेगा, फिर तनी दिन बाद हाँ भैया रे की हाल होता है ना, होता है, ठीक है। तो बच्चों हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेता है। उदाहरण स्वरूप समझ लीजिए कि मुंबई में मराठियों के हिंसा के शिकार हुए लोगों की जातियां भिन्न-भिन्न थी। मुंबई में क्या हुआ था, मराठी लोग जो थे और अदर जाति के लोग पे जो है वहां पे दोनों में टकराव हुआ था। टकराव तो हुआ था परंतु उनका क्षेत्र एक ही था, ठीक है, परंतु उनका क्षेत्र जो था एक ही था, जातियां अलग-अलग थी। तो अतः अतः हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेता है। I hope आप लोग समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं ना? आ जाओ, आइए अगला प्रश्न है दूसरा नंबर। दूसरा नंबर है कि सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजन का रूप ले लेता है। इस प्रश्न को बहुत ही अच्छी तरह से आप लोग समझिएगा। मैंने आप लोग को जातियों के समूह को क्या कहा जाता बच्चों, मैंने आप लोग को बताया था जातियों, जातियों के समूह को, समूह को वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। जातियों के समूह के को वर्ण कहते हैं। और सबसे जाति कोटा अगर देखा जाए, पदानुक्रम रखा गया सबसे ऊपर पहला स्थान पे किसको रखा गया है, तो पहला स्थान पे आपका हो गया ब्राह्मण, ब्राह्मण, ठीक है। दूसरा हो गया आप लोग का क्षत्रिय, क्षत्रिय, और तीसरा हो गया आप लोग का वैश्य, ठीक है। मैंने आप लोग को ये चीज पढ़ाया वैश्य। और चौथा आप लोग का हो गया शूद्र। तो निचले पद कर्म पे किसको रखा गया है?
ठीक है, निचले पदक्रम पे किसको रखा गया? शूद्र को रखा गया। पहले पदक्रम पे ब्राह्मण को और दूसरे पदक्रम में क्षत्रिय को रखा गया। क्षत्रिय समझते राजपूत भूमिहार। वैश्य जो बिज़नेस वगैरह करते हैं, व्यापारिक, ठीक है, शूद्र वगैरह जो आ जाता है, दलित महादलित के अंतर्गत जो भी जाति आता है वो शूद्र में आ जाता है। तो ये जो चीजें थी, सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजन का रूप ले लेता है, समझिएगा दिमाग ध्यान से। जो ये दोनों जाति जो है ब्राह्मण और क्षत्रिय, आपके किताब में दिया गया है, ठीक है। ब्राह्मण और क्षत्रिय जो है, ये जो है इस शूद्र वगैरह को देखना नहीं चाहते थे, उनको देख लिया उनका दर्शन हो जाता था तो पाप समझते थे। मतलब ये लोग का क्षेत्र अलग होता था, ये लोग क्षेत्र अपना अलग बना लिए थे, बाकी शूद्र लोग को अलग क्षेत्र दे दिया कि वो क्षेत्र से इधर उधर नहीं जाना, तुम्हारा दर्शन हमको नहीं करना है। तो सामाजिक अंतर ये क्या हो रहा था, समाज में, समाज में ही अंतर हो रहा था। एक ही मान लिया जाए सभी इंसान में अलग अलग होने लगे तो क्या हो जाएगा, सामाजिक अंतर ही हो जाएगा। तो सामाजिक विभाजन का रूप ले लेता है कैसे, ध्यान समझिएगा। सामाजिक अंतर, सामाजिक विभाजन में बहुत बड़ा अंतर पाया जाता है, ठीक है। सामाजिक विभाजन तब होता है जब कुछ सामाजिक अंतर दूसरी अनेक विभिन्नताओं से ऊपर हो और बड़े हो जाते हैं। स्वर्ण और दलितों का अंतर, यो ये जो जाति था, ये जो ऊपरे पदक्रम पे था, ये इसको स्वर्ण जाति बोला जाता था। क्या बोला जाता था? स्वर्ण जाति। और स्वर्ण मतलब क्या हो गया? बड़ा। क्या हो गया? बड़ा। और ये जो आप लोग का क्या हो जाए, स्वर्ण और दलित, दलित जो आप लोग का देख रहे हैं, ये दलित का मतलब हो गया बहुत निम्न जाति, छोटा जाति, ठीक है, छोटा जाति, ठीक है, छोटा जाति दलित। तो स्वर्ण लोग जो थे, स्वर्ण और दलित का अंतर एक सामाजिक विभाजन है, क्योंकि दलित संपूर्ण देश में आम तौर पर गरीब है। जो दलित लोग थे वो क्या थे? गरीब थे और बेघर थे और भेदभाव का शिकार था। कौन? दलित लोग। आज के डेट में आप लोग देखते हैं, ये चीज़ कुछ बच्चे को लगेगा, जो बड़े जाति के होंगे उनको लगेगा सर आप क्या बता रहे हैं, मैं आपकी किताब की चीज़ों को बता रहा हूँ, ठीक है, मैं अपने मन से कुछ नहीं बता रहा हूँ आप लोग को। तो भैया आप पहले जो होता था, जो बड़े जाति जो थे, स्वर्ण जाति जो भी थी, स्वर्ण जाति के अंतर्गत, बड़े जाति के अंतर्गत जो भी थे, जो छोटा जाति था, दलित जाति था, उनको उनसे दस कदम की दूरी पर रहता था, ठीक है। मालिक काम वही लोग करते थे, दलित लोग ही करते थे उनका काम, ठीक है। उन लोग तो राजा की तरह बैठे रहते थे हमेशा। तो उन लोग का दर्शन करना उन लोग के लिए क्या था? पाप था। दर्शन हो जाता था तो छुआ जाता था, तो उससे जो है दस दस मतलब दस डेग यहाँ से वहाँ तक समझिए दस फीट की दूरी पर उस बात करता था, है कि नहीं? तो ये सब चीज़ था। लेकिन और भी बहुत सारी चीज़ जो दलित लोग की थी, उन लोग के महिला के साथ भी दुष्व्यवहार किया जाता, दुर्व्यवहार किया जाता था, ठीक है। जबकि स्वर्ण आमतौर पे संपन्न एवं सुविधायक युक्त है, अर्थात दलित को महसूस होने लगता है कि वे दूसरे समुदाय के हैं। अब भैया देखो, ये जो है स्वर्ण जाति आमतौर पर संपन्न सुविधा युक्त, मतलब हर चीज सुविधा से परिपूर्ण था। कौन? ये स्वर्ण जाति, बड़ा जाति। तो उस ये जो दलित लोग थे, इनको महसूस होने लगता है कि वे दूसरे समुदाय के हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जब एक तरह की सामाजिक अंतर अन्य अंतरों से ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है और लोगों का, लोगों को यह महसूस होने लगता है कि वे दूसरे समुदाय के हैं, इससे सामाजिक विभाजन की स्थिति हो सकती है, ठीक है। बाकी कहानी भी जो मैंने आप लोग को बताया उसी प्रकार से। अब मान लिया जाए, कोई आप मान लेते हैं कोई भी है, ठीक है, लगने लगेगा कि भैया ये राजा आदमी है, हर चीज़ इन्हीं को मिल रहा है, हमको तो कुछ हो ही नहीं रहा, हमको तो भगवान जन्म दिए हैं, गरीबे आदमी जन्म दिए हैं, हम ये लोग के साथ में खाना पीना भी नहीं कर पाते, हमसे बात करना बुरा मानते हैं। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं उन लोग को सताने लगता है। तो उन लोग को लगता है हम लोग अलग समुदाय के लोग हैं, अलग अथी बना लेते हैं वो लोग, ठीक है। ये भी कहीं ना कहीं विभाजन का रूप ले लेता है। I hope clear हो गया होगा। सामाजिक विभाजनों, तीसरा नंबर है सामाजिक विभाजनों की राजनीतिक के परिणाम स्वरूप ही लोकतंत्र के व्यवहार में परिवर्तन होता है। भारतीय लोकतंत्र के संदर्भ में स्पष्ट करें। ध्यान समझिएगा, यहाँ पे प्रश्न कह रहा है सामाजिक विभाजनों राजनीति परिणाम स्वरूप ही लोकतंत्र के व्यवहार है में परिवर्तन होता है। भारतीय लोकतंत्र के संदर्भ में इसे संदर्भ में इसे स्पष्ट करें। ध्यान समझिएगा, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है। आइए समझते हैं। सामाजिक विभाजन दुनिया के अधिकतर देशों में किसी न किसी रूप में मौजूद है और यह विभाजन राजनीतिक रूप अख्तियार करती है। कौन करता है यह विभाजन? राजनीतिक राजनीतिक रूप अख्तियार करती है। लोकतंत्र में राजनीतिक दलों के लिए सामाजिक विभाजनों की बात करना और विभिन्न समूहों से अलग-अलग वादे करना स्वाभाविक बात है। हमारे देश में, भारत में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था पाई जाती है, परंतु जनता अपने प्रतिनिधियों को मतदान के माध्यम से चुनकर देश के संसद या विधायक राज्य राज्य की विधानसभाओं में भेजती है। ये चीज़ें आप लोग को खटक रहा होगा, सर ये चीज़ तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्या आप कह रहे हैं, है कि नहीं? हम थोड़ा सा आप लोग से मजा ले लिए, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ से हम आपको पूरी कहानी सुनाते हैं।
देखो भाई, सामाजिक विभाजन, जो सामाजिक विभाजन है मतलब बंटवारा है, तो उसमें राजनीतिक परिणाम स्वरूप ही लोकतंत्र में व्यवहार में परिवर्तन होता है। क्या लोकतंत्र के व्यवहार में परिवर्तन होगा? नहीं समझ में आया प्रश्न। देखो भाई, देखो कह रहा है सामाजिक विभाजन की राजनीतिक के परिणाम स्वरूप ही लोकतंत्र के व्यवहार में परिवर्तन होता है। ठीक है, भारतीय लोकतंत्र के संदर्भ में स्पष्ट करें तो भैया जो विभाजन की बात है, सामाजिक विभाजन दुनिया के अधिकतर देशों में किसी न किसी रूप में जो है मौजूद है। बंटवारा मतलब एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र का बंटवारा हर जगह है, अपने भारत में भी है, दूसरे देश में भी है। यह जो है विभाजन राजनीतिक रूप अख्तियार करती है। और एक चीज देखिएगा, जब इलेक्शन का समय आएगा ना, सबसे पहले देख लीजिएगा जाति वाला को ढूंढेगा, जाति वाला को ढूंढता है, हम हूँ यही जाति हैं, आप यही जाति हैं, तो भैया इस बार अपने जाति के लोग को ही वोट देना। और ये मानसिकता कहीं ना कहीं गलत है, ठीक है। और ये जो सोच बना के रखे हैं ना आप, हम अपने जाति को वोट देंगे तो जाति काम नहीं देने आएगा आपको, ठीक है। आपका कर्तव्य बनता है एक सच्चे, एक ईमानदार, एक अच्छे नेता को चुनने का, ताकि जो हमारे समाज में कल्याणकारी काम कर सके, ना कि अपने जाति को जिताने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें जो है सामाजिक विभाजन में जो राजनीतिक पार्टियां किस प्रकार से लोकतंत्र में अख्तियार करते हैं, मतलब अख्तियार का मतलब हो गया मिला के रखते हैं। लेकिन आज के डेट में देखा जाए तो सभी, कोई भी राजनीतिक पार्टी है अगर चाहेगा अपने बलबूते कि जाति के बल पे जीत जाएंगे तो अब संभव नहीं है। कुछ कुछ लोग हैं उसका बात नहीं करेंगे, लेकिन अब संभव नहीं है कि जाति पे आप वोट ले लीजिएगा, क्योंकि अब के लोग जो हैं शिक्षित हो चुके हैं, सब कुछ समझने लगे हैं, ठीक है। तो लोकतंत्र में राजनीतिक दलों के लिए सामाजिक विभाजनों की बात करना और विभिन्न समूहों से अलग-अलग वादे करना, लोग नेता लोग क्या करता है, अलग-अलग वादा करने लगता है, ठीक है। ये सब क्या है, उनका स्वाभाविक बात है। क्या है, स्वाभाविक बात है। हमारे देश में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था पाई जाती है। जनता अपने प्रतिनिधियों को मतदान के माध्यम से चुनकर देश के संसद या राज्य के विधानसभा में भेजती है। हम लोग के इधर जो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था किसको कहते हैं, मैंने आप लोग को बताया था ना, जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा चुने शासन प्रणाली या चुने सरकार को लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, प्रतिनिधि वगैरह खड़ा होते हैं, आते हैं चुनाव में, और उन्हें पूरे जितने भी भारत के व्यक्ति हैं, चाहे गरीब हो या अमीर हो, चाहे जो हो, लेकिन उसका उम्र जो है 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए ताकि वो मैच्योर हो, ताकि वो से सोच समझ आने लगे। ऐसे 18 साल से जो बच्चे होते हैं, नीचे के जो बच्चे होते हैं, उसे समझने बूझने नहीं आता है, है कि नहीं? समझने बूझने उनको सही से नहीं आता। इसलिए भैया आपको पता है ना, शादियों को उम्र 18 के बाद ही रखा गया है, ताकि समझदारी आएगा तब पता चलेगा भैया शादी की होता है। अभी ना आप लोग इधर उधर करते हैं, 18 साल बाद होगा, 20 साल बाद जो होगा, आप समझ समझ में आने लगेगा कि दुनिया क्या है। ओके, तो प्रतिनिधियों को मतदान के माध्यम से चुनकर देश की संसद या राज्य की विधानसभा में भेजती है। ठीक है, बदलते वक्त में पहले भारत में दलित वर्ग का हाल कुछ यूं था कि उच्च वर्ग के लोगों को लोगों को देख ले तो उनके लिए और उन उनके वर्ग के लोगों के लिए पाप हो जाता था। इसलिए इस सिलसिला को खत्म करने के लिए राजनीतिक पार्टियों को बहुत सी बहुत सी नियम पारित करना पड़ा, जिससे एक एक नियम आरक्षण का था। तो लोगों को सताया जा रहा था, जो उच्च वर्ग के जाति थे, स्वर्ण वर्ण के स्वर्ण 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 जो जाति थे, जिसे उच्च वर्ग की जाति मैंने आपको बताया था, जो दलित वर्ग के लोग थे उनको बहुत ज़्यादा सताया जा रहा था। याद रखना कि ये जो धीरे धीरे करके पहले जो स्वर्ण जाति का ही सत्ता पर अधिकार था, अब जाके धीरे धीरे जो है दलित लोग का भी अधिकार होने लगा। तो स्वर्ण जो दलित लोग थे, एक समय था, अभी भी उतनी पूर्ण रूपेण अगर कहा जाए तो शिक्षित नहीं हुए हैं दलित लोग, पूर्ण रूपेण अभी भी नहीं हुए हैं, क्योंकि वो लोग इतनी गरीब होते हैं कि कल के लिए क्या खाना है, कैसे खाना बनेगा, उन्हें अभी भी कुछ कुछ ऐसे ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें सोचनी पड़ जाती है। सभी की बात नहीं कह रहा हूँ, ठीक है, है वैसे वैसे तो वो लोग अभी शिक्षा की ओर नहीं बढ़ पाते हैं। लेकिन हालांकि सरकार ने ऐसे ऐसे बहुत सारे कदम उठाए ताकि वो लोग शिक्षित हो और बढ़ चढ़ कर अपना अधिकार को अर्पण कर सके, मतलब ले सके। ठीक है, राजनीतिक पार्टियों को अब बहुत सारे बहुत से नियम पारित करने पड़े, जिसमें से एक नियम था आरक्षण का। आरक्षण दिया गया, इसको जो है दलित लोग को आरक्षण दिया गया कि भैया पढ़, तोरा हम नौकरी देंगे, तुमको अगर स्वर्ण जाति को 80 नंबर में आएगा, ठीक है, तो जो दलित वर्ग के लोग थे उसको 40 नंबर में नौकरी देंगे, लोभन दे रहा था। और इनके लिए आरक्षण बहुत सारी चीजें, जैसे मेडिकल में आरक्षण और भी जगह बहुत सारी जगह पे इनको आरक्षण दिया जाता था, छूट दिया जाता था, ताकि ये लोग जो है सुरक्षित रह सके।
<clears throat> जिसके तहत दलित वर्गों के कुछ खास अधिकार तय किया गया और इसके लिए जो है आरक्षण भी बनाया गया, कुछ नियम भी बनाया गया कि अगर स्वर्ण वर्ण, स्वर्ण जाति के लोग अगर दलित वर्ग के लोग जाति को अगर मारता है, पीटता है, तो उसके लिए हार्ड नियम कर दिया, नियम लगा दिया, अगर मारता है तो उल्टा केस उस पर किया जाएगा। ये सब चीज़ें, बहुत सारी नियम उनको दिया गया। भारतीय लोकतंत्र भारत में रहने वाले लोगों से निर्मित होता है और सामाजिक विभाजन भी कहीं ना कहीं लोगों के वजह से होता है, लोगों के कारण होता है और इसका सीधा सीधा असर भारत के लोकतंत्र के राजनीतिक पर पड़ता है। I hope आपका जो ये प्रश्न था, आ, क्या था प्रश्न कि सामाजिक विभाजन राजनीतिक के परिणाम स्वरूप ही लोकतंत्र के व्यवहार में परिवर्तन होता है, भारतीय लोकतंत्र के संदर्भ में इसे स्पष्ट करें। लोकतांत्रिक राजनीतिक पार्टी जो है सभी को अधिकार देते हैं, आरक्षण दिया ये लोग को, तब जाके ये लोग जो है आगे बढ़ने का काम किए। इससे क्या होगा, सामाजिक विभाजन नहीं होगा, समाज में विभाजन नहीं होगा। ओके, आइए बच्चों हम लोग अब चौथे नंबर प्रश्न की ओर आते हैं। यहाँ पे क्या है, सत्तर, ठीक है, सत्तर का मतलब हो गया 1970 और दशक का मतलब होता है, ठीक है, दशक का मतलब होता है दस साल, ठीक है, <clears throat> दस साल क्या होता है, दस साल होता है। शताब्दी एक और चीज होता है ना, शताब्दी, शताब्दी का मतलब होता है सौ साल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सत्तर के दशक, सत्तर के दशक, सत्तर के दशक मतलब समझिए, सत्तर के दशक, दशक का मतलब हो गया 1960 से 70 के बीच, ठीक है, 1960 से 70 के बीच। और आधुनिक युग, आधुनिक, आधुनिक दशक, आधुनिक मतलब क्या हो गया अभी का, आधुनिक, आधुनिक, आधुनिक का मतलब हो गया वर्तमान समय, वर्तमान समय, ठीक है। चलो कोई दिक्कत, ये एक एक पॉइंट नोट कर लीजिएगा। <clears throat> के बीच भारतीय लोकतंत्र का सफर का संक्षिप्त वर्णन करें। तो बच्चों अभी क्या कहानी है यहाँ पे, 1970, 1970 के दशक से और अभी के युग में क्या-क्या परिवर्तन हुआ, अभी तक में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, वो लोकतंत्र का सफर के बारे में हम लोग को बताना है। तो हालांकि मैं आप लोग को बता दूं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी का आप लोग को पता है और मैं बार बार वीडियो में बोलता हूँ, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को आज़ाद हुआ था। भारत कब आज़ाद हुआ था? आज़ाद हुआ था, ठीक है। और 1948 में 1948 में श्रीलंका आज़ाद हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। 1948 में कौन आज़ाद हुआ था? श्रीलंका, श्रीलंका आज़ाद हुआ था, आज़ाद आज़ाद हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ था, 1948 में श्रीलंका आज़ाद हुआ था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक और कहानी है, उन्नीस छब्बीस जन छब्बीस जन 1950 ईस्वी को क्या किया गया, यहाँ पे संविधान लागू किया गया, संविधान संविधान लागू किया गया था, ठीक है। और उन्नीस सौ इक्यावन में उन्नीस सौ इक्यावन में प्रधानमंत्री कौन था, मतलब यहाँ पर हम लिख देते हैं पीएम, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। प्रधानमंत्री कौन था? जवाहर जवाहरलाल नेहरू। ये कहानी समझा देते हैं आप लोग को, नेहरू, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और कहीं बचा हुआ जगह देख लेते हैं, चलो। उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में पीएम पोस्ट पे कौन था? पीएम पोस्ट पे था लाल बहादुर शास्त्री। कौन था? लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री। बेचारा इस ये जो कार्यकाल रहा इसका दो साल का ही रहा, ठीक है, और इसका मृत्यु हो गया था हार्ट अटैक से, ठीक है। चलो उन्नीस सौ चौंसठ वाला हो ही गया। अब उन्नीस सौ छियासठ में आते हैं। उन्नीस सौ छियासठ में कौन थी, ठीक है, कहीं जगह बचा है जी, चलो यहाँ पर लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, तब कहानी समझने में मजा आएगा। उन्नीस सौ छियासठ में जो है इंदिरा इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी थी आम चुनाव में, ठीक है, आम चुनाव में। चलो यही ये कहानी है, इंदिरा गांधी तक बता दिया। उसके बाद जो है फिर से यहाँ पे 1970 में क्या हुआ था कि बिहार में 1975 से 70 के बीच में बिहार में जो है बेरोजगारी और बढ़ने लगा, लोग जो है खाने पीने से कल्लित हो रहे थे। किसके समय में? इंदिरा गांधी के समय में, ठीक है। तो उस समय जो था क्या था, और उन्नीस सौ कह रहा सत्तर के दशक, 1970 के दशक मतलब 1960 से 70 के दशक से आधुनिक युग मतलब वर्तमान युग का जो लोकतांत्रिक, हमारा लोकतांत्रिक विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है, तो भारत है। तो अब तक में का, अब तक, अब तक का लोकतंत्र का सफर कैसा रहा, प्रश्न इस प्रकार से। चलिए समझते हैं। देखिए सत्तर के दशक के पहले भारत की राजनीतिक स्वर्ण सुविधा प्रस्त हित के समूह में था, ठीक है। जो स्वर्ण मतलब, स्वर्ण मतलब बड़ा जाति, ठीक है, मैंने आप लोग को बताया बड़ा जाति, ठीक है, बड़ा जाति के हाथों में थी। अर्थात उन्नीस सौ सड़सठ।
तक भारतीय राजनीति में स्वर्ण जातियों का वर्चस्व रहना 70 से 90 के दशक में, याद रखना है 70 से 90 के दशक, जो 1970 से 90, ठीक है, यहाँ पर लिख दे भाई 1970 से 1990, चलो के दशक के बीच स्वर्ण और मध्यम के उपरांत पिछड़े जातियों का वर्चस्व रहा। ठीक है, 1970 से 1990 के बीच में क्या हो गया, स्वर्ण और मध्यम पिछड़े का उपरांत पिछड़ी जातियों का वर्चस्व रहा। ठीक है, उसके बाद दलित और जागृति की अवधारणाएं राजनीतिक गलियारियों में उपस्थित दर्ज कराती रही, नीतियों का प्रभावित करती रही। भारतीय राजनीति के इस महामंथन में पिछड़े और दलितों के संघर्ष प्रभावी रहा और आधुनिक दशक वर्षों में राजनीतिक का पलड़ा, राजनीतिक का पलड़ा दलित और महादलित दलितों के हाथ में है। बिहार के संदर्भ में, बिहार के संदर्भ में के पक्ष में झुकता, मतलब यहाँ पे झकता लिखा गया, झुकता दिखाई दे रहा है। दूसरी की नीतियों के सभी परिदृश्यों में दलित न्याय की पहचान सबके केंद्र बिंदु का विषय बन गया। अब ये चीज़ें आप लोग को अगर नहीं समझ में आया तो बिल्कुल अच्छी तरह से आप लोग समझ लीजिए कि उन्नीस सौ सड़सठ जो था, उन्नीस सौ सड़सठ से पहले जो था सभी यहाँ पे भारत पे स्वर्ण जाति मतलब बड़ा जाति का यहाँ पे वर्चस्व था, उन्हीं लोग के साथ में सत्ता का बगडोर उसी के हाथ में था। फिर 1970 से 1990 के दशक को देखा जाए तो उसमें क्या हो गया, दलित और सॉरी पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा और मध्यम पिछड़ा वर्ग के जो लोग थे वो लोग ये स्वर्ण जाति से जो है मिलजुल के या जैसे भी तैसे दोनों के बीच में विवाद वगैरह हर चीज़ करते करते लड़ते लड़ते वो लोग सत्ता के सत्ता में आ गए, सत्ता का बगडोर उसके हाथ में आ गया। फिर धीरे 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 जो दलित थे, महादलित थे, वो लोग भी जो है इस चीज़ को अपने और खींचना चाहा कि भाई सब सब तरह से तो हम लोग ही जा रहे हैं, हम लोग भी राजनीतिक पार्ट में कहीं न, मतलब राजनीति में जो है कहीं ना कहीं हम लोग भी घुसे। तो 1990 के बाद जो है देखा जा रहा है कि अब जो है आ, किसी ना किसी तरह से दलित और महादलित के हाथों में सत्ता का बगडोर जा रहा है। ओके, ये कहानी यही था। I hope आप लोग समझ गए होंगे। आइए पांचवें नंबर प्रश्न को हम लोग समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं ना जी, एक एक चीज को हम लोग बेहतर तरीके से समझेंगे तो मजा आएगा। अब आए बता दिए काम, राम आम खाता है, राम आम खाता है, क्या खाता है राम? आम खाता है।
ऐसे रिवीजन कीजिए कि दिक्कत ना हो। ओके, आइए यहाँ पे है प्रश्न कि सामाजिक विभाजनों की राजनीति का परिणाम किन-किन चीजों पर निर्भर करती है। सामाजिक विभाजन की, सामाजिक विभाजन मतलब समाज में बंटवारा, राजनीतिक परिणाम किन किन चीजों पर निर्भर करता है, मतलब राजनीतिक का जो है किन किन चीजों पर निर्भर करता है, किस प्रकार से सामाजिक विभिन्नता जो है समाज में विभिन्नता को रोका जाए, क्या किया जाए, उस चीज पे हम लोग ध्यान देंगे। ठीक है, सामाजिक विभाजन राजनीतिक के, राजनीतिक का परिणाम किन किन चीजों पर निर्भर करता है, मतलब सामाजिक विभिन्न विभाजन को रोकने के लिए जो राजनीतिक पार्टी है किस किस चीजों पर वो काम करती है, किस प्रकार से काम करती है जो समाज में जो है विभाजन नहीं हो। समझिएगा, सामाजिक विभाजन राजनीतिक तीन तत्वों पर निर्भर करती है, निम्नलिखित है, ध्यान समझिएगा। पहला, लोग अपनी पहचान स्व अस्तित्व तक ही सीमित रखना चाहता है, क्योंकि प्रत्येक मनुष्य में राष्ट्रीय चेतना का, राष्ट्रीय चेतना के अलावा उपराष्ट्रीय और स्थानीय चेतना भी होता है। कोई एक चेतना बाकी चेतनाओं की कीमत पर उग्र होने लगती है तो समाज में जो है असंतुलन पैदा होता है। लोग जो है हमारे भारत देश में देखो, अगर देखा जाए तो सबसे पहले हम लोग कहीं देश, दूसरा देश गए, ठीक है, दूसरा दे, <clears throat> ठीक है, दूसरा देश जाएंगे, मान लिया जो हम चल गए अमेरिका, अमेरिका गए तो वहां पे हम लोग को पूछेगा, हे कहाँ से आए हैं, ऐसे तो नहीं बोलेगा, अंग्रेजी बतियाएगा, ठीक है, कहाँ से आए हैं, कहेंगे I am Indian, क्या बोलेंगे, I am Indian, मैं भारतीय हूँ। ओ you are Indian, yes, okay. तो हम लोग से पूछेगा दूसरे देश में तो हम लोग क्या बोलते हैं, इंडियन। अगर हम किसी राज्य में चले जाते हैं, मान लिया जाए हम चल गए, हम चल गए दिल्ली, दिल्ली गए तो दिल्ली वाला कहेगा ओए किधर घर है, हम बोलेंगे भैया हमर घर बिहार है। क्या बोलेंगे, बिहार है। ध्यान समझिएगा। तो हम सबसे पहले क्या बोले, राष्ट्रीय चेतना होता है, अपने राष्ट्र के लिए जो है लोगों का सोच एक होता है, उसके बाद जो होता है उसका स्थानीय चेतना भी होता है। कोई एक चेतना बाकी चेतनाओं की कीमत, कीमत पर उग्र होने लगती है तो समाज में असंतुलन पैदा हो जाता है। अब यहाँ पे जो है सोचने का अलग-अलग लोगों का तरीका होता है। सबसे पहले हम लोग क्या जानते हैं कि भैया हमें राष्ट्र को जो है, राष्ट्र के प्रति अपनी हर एक तरह से जैसे भी हो अपने राष्ट्र को ऊपर करने की सोच रहते हैं, रखते हैं कि नहीं रखते हैं। उसके बाद जो है कुछ लोगों के मन में जो है इसके बीच में देखो राष्ट्रीय चेतना अलावा उपराष्ट्रीय चेतना या स्थानीय चेतना भी होता है। कोई एक चेतना बाकी चेतनाओं की कीमत पर उग्र होने लगती है, मतलब कुछ लोगों का जो है, लोगों का जो है अलग अलग सोच होता है अलग अलग तरीके से सोच होता है। कोनो जाति और धर्म के लोग को लग जाए कि भैया हमरे जाति बड़ा है तो जाति जब बड़ा होने लगता है तो लोग को दोसर जाति वाला लगता है, भैया हमरा तो बुड़बक समझ रहा है। तो ये दोनों में क्या हो जाता है, विवाद हो जाता है। विवाद हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, समाज में असंतुलन पैदा हो जाएगा। तो ध्यान समझिएगा, लोगों का दो ही पहचान होता है, वो कौन कौन सा है? पहला कि राष्ट्रीय चेतना के अलावा एक स्थानीय चेतना होना चाहिए, और <clears throat> लोग अपने पहचान स्व अस्तित्व तक ही सीमित रखना चाहते हैं, क्योंकि मनुष्य में राष्ट्रीय चेतना के अलावा एक स्थानीय चेतना भी होता है और इससे ज़्यादा उन लोग का सोचना नहीं होता है कि नहीं। सबसे पहले तो मैंने आप लोग के क्या बताया, I am Indian. उसके बाद मैंने क्या बताया, I am Bihari, है कि नहीं। अब बिहार में अगर पूछ दे, कहीं पटना चल गए, पटना में पूछते हैं तो आपको कभी भी आपसे पूछा गया होगा, ओ भाई कहाँ से हो, तो आप कहते होंगे भाई मैं मुजफ्फरपुर से हूँ, मैं बेगूसराय से हूँ, मैं सहरसा से हूँ, बोलते हैं ना। तो ये धीरे धीरे बढ़ते जाता है। अगर आपसे दूसरे देश में पूछा तो आप बोले देश का नाम, अगर आपसे किसी स्टेट में पूछा तो आपने क्या बोला, स्टेट का नाम। अगर आपसे अपने स्टेट में पूछा जाए तो आपने क्या बोला, डिस्ट्रिक्ट का नाम। ओके, तो दूसरा है कि किसी समुदाय या क्षेत्र विशेष की मांगों को राजनीतिक दल कैसे उठा रहे हैं। संविधान के दायरे में आने वाली दूसरे समुदाय को नुकसान न पहुंचने वाली मांगों को मान लेना आसान है। जो राजनीतिक पार्टी है उन लोग का ये काम होता है किसी भी धर्म या किसी भी समुदाय के लोग को, जो मान लिया जाए ए जाति, ए समुदाय या धर्म मान लीजिए, और भी ई कहेगा कि भैया हमरे लिए जो है, हम हमरे लिए पर्सनली रोड पे जो है हम ही चलेंगे और ये लोग नहीं चले, तो ऐसा संभव है? है, ये करेगा, सरकार करेगा, सरकार करेगा, सरकार वो पटका जाएगा, है कि नहीं। तो सरकार जो है कानून के अधीन ही कार्य करते हैं ताकि दोनों को लाभ हो सके और इसको किसी भी प्रकार का नुकसान ना पहुंचे, तभी संभव है। और उसी मान को सरकार मानती है जो सबके लिए हो और सबके हित के लिए हो। पर्सनली हम बोलेंगे, ए मुख्यमंत्री जी हमरा एगो दिलान दीजिए बीएमडब्ल्यू, देंगे नहीं देंगे। अगर हम समाज के हित के लिए बोलेंगे कि हमारे जिला में चार गो बस चलवाइए सरकारी, कम पैसा ले, तो वो क्या होगा, उस चीज़ को कहीं ना कहीं माना जाएगा, है कि नहीं। लेकिन हम अपने लिए कहेंगे बीएमडब्ल्यू तो नहीं देंगे, है संभव नहीं है। ओके, इससे क्या होगा, दोसर लोग को लगेगा अरे भैया ओकरा दे दिलके बी एम डब्ल्यू, अब वोटे नहीं देवे हम। तो ये बहुत सारी चीज़ें होती है। किसी समुदाय या क्षेत्र विशेष की मांगों को राजनीतिक दल उठा रहे हैं और संविधान के दायरे में आने वाली और दूसरे समुदाय को नुकसान ना पहुंचने वाली मांगों को मान लेना आसान है। ओके, तीसरा है कि सामाजिक विभाजन के, सामाजिक विभाजन के राजनीतिक का परिणाम सरकार के रूप, रूप पर निर्भर करता है और यह भी महत्वपूर्ण है कि सरकार इन मांगों पर क्या प्रतिक्रिया व्यक्त करता है। तो देखो, सरकार जो है उत्तरदायी होते हैं, किसी भी काम को अगर कर रहा है सरकार अपनी मर्जी से नहीं कर सकता है। जो सबके लिए हित के हित के लिए हो वही काम जो है सरकार कर सकता है, है कि नहीं? नहीं तो अगला बार तो पटक तो देवे करेंगे, वो भी सोचते हैं। इसलिए सामाजिक विभाजन के राजनीतिक का परिणाम सरकार के रूप पर निर्भर करता है कि सरकार अपनी सत्ता को किस प्रकार से चला रहा है, वैसे किसी भी प्रकार का कार्य ना करें जिससे किसी समुदाय, किसी भी धर्म के लोग को ठेस पहुंचे। और महत्वपूर्ण है कि सरकार इन मांगों पर क्या प्रतिक्रिया दे। मान लिया जाए हिंदू भाई कहेंगे कि भैया हमको दीजिए अलग रोड, अलग रोड, और मुस्लिम भाई कहेंगे अलग रोड दीजिए, और हिंदू भाई कहेंगे इस रोड पे मुस्लिम लोग को नहीं चलने देंगे, और ये मुस्लिम लोग कहेंगे इस रोड पे हम इनको नहीं चलने देंगे। तो ये समाज में कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, विभाजन हो जाएगा। इसलिए दोनों का बीच का रास्ता निकाला जाएगा। सर, सरकार इसके लिए क्या होगा, उस पर प्रतिक्रिया देगा, समझाएगा, बुझाएगा, तब ना होगा, है कि नहीं? चीज़ों समझ में आया। सामाजिक विभाजनों की राजनीतिक परिणाम किन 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 चीज़ों पर निर्भर करती है। तो पहला तो मैंने आप लोग को बता दिया कि समाज में सबको एक समान, एक समान स्वतंत्रता दिया जाए, एक समान कानून होना चाहिए सभी के लिए, ठीक है, तभी जाके, ताकि किसी भी प्रकार का असंतुलन पैदा ना हो। दूसरी बात कि सरकार किसी समुदाय या विशेष क्षेत्र की मांगों पे राजनीतिक दल कैसे उठा रहे हैं, संविधान के दायरे में आने वाले दूसरे समुदाय किसी, किसी दूसरे समुदाय को नुकसान ना पहुंचे, उस मान, मांग को जो है मान लेना आसान है। तीसरा मैंने आप लोग को बताया सामाजिक विभाजन राजनीतिक पार्टी परिणाम सरकार के रूप पर निर्भर करती है कि वो मुख्य रास्ते मतलब किसी के हित के लिए कार्य ना करें, सिर्फ जो जनता के कल्याणकारी हो और संपूर्ण जनता के कल्याणकारी कार्य में हाथ बटाए, ठीक है, ये होता है। ओके, कोई दिक्कत जी नहीं ना। पांचवा हो गया। अब देखो छठा में भैया ऑब्जेक्टिव है, सातवां में भी ऑब्जेक्टिव, आठवां में भी ऑब्जेक्टिव, नौवां में भी ऑब्जेक्टिव है। तो उस ऑब्जेक्टिव को हम लोग ऑब्जेक्टिव में देख लेंगे, इसी वीडियो में देखेंगे, लेकिन अंतिम में देख लेंगे। अब दसवें नंबर प्रश्न को हम लोग कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं ना। आइए समझते हैं। करा भावी समाज में लोकतंत्र की जिम्मेवारी और उद्देश्य पर एक अक्षिप्त टिप्पणी लिखे। अक्षिप्त का मतलब हो गया छोटा सा एक टिप्पणी लिखे, मतलब इस पर चर्चा करें। तो समझिएगा, वर्तमान में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में संसार के अधिकतर देश अपना रहे हैं।
अपन जो है ये नेपाल, नेपाल के बारे में जानते हैं, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है, वो आपका नेपाल है, ठीक है। और अगर पूछा जाए कि विश्व का गरीब देश कौन सा है तो भूटान है, ठीक है। गरीब देश कौन सा है तो भूटान है, ठीक है। अगर पूछा जाए विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है तो रूस है। कौन सा है? रूस है, ओके। अगर अपने बिहार में आ जाए तो कहेगा कि आपको बताइए बिहार का, बिहार में कितना जिला है तो अड़तीस जिला है। बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? चंपारण, ठीक है। और अगर पूछ दे बिहार का सबसे छोटा जिला कौन सा है तो आपको बताना है क्या? शिवहर, ओके। ये सब चीजें, तो ये सब जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो प्रश्न मैंने अभी अपने मुंह से बड़बड़ाया आपको, ये सब ना कभी-कभी पूछ देता है, इसलिए, ठीक है। तो भावी समाज, जो समाज में है लोकतंत्र में जिम्मेवारी और उद्देश्य पर एक और संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, तो ध्यान समझिएगा। वर्तमान में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था संसार के अधिकतर देशों में अपना रहे हैं। हालांकि जो लोग होते हैं, बड़े-बड़े लोग होते हैं, वो लोग नहीं चाहते हैं कि भैया ऐसा कुछ हो। चलो भाई लाइन आ गया, ठीक है, चलो कोई नहीं, गर्मी लग रहा था, ठीक है। तो देखिए नेपाल भी जो है धीरे धीरे लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाया। पहले क्या था, वहाँ पे राजा था, फिर जाके लोग जो है लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को बनाया, फिर जाके वहाँ पे वही राजतंत्र हो गया। तो मैंने आप लोग को चर्चा किया था। तो बच्चा बताओ राजतंत्र किसको कहते हैं? राजतंत्र और ज़्यादातर फेमस कौन सा है? लोकतंत्र। तो पहले के ज़माने में क्या चलता था? राजतंत्र चलता था, और आज के डेट में क्या चलता है? लोकतंत्र चलता है। भारत में कैसी शासन व्यवस्था है? लोकतांत्रिक शासन प्रणाली है या शासन व्यवस्था है। राजतंत्र में क्या होता था? एक बेटा बनेगा राजा, फिर एक पोता बनेगा राजा, ठीक है, पोता का बेटा बनेगा, पोता का बेटा बनेगा राजा। तो मतलब इसी पदक्रम अनुसार होते रहता था। और ये लोग जो है राजतंत्र में क्या होता था? राजा को सभी प्रकार का अधिकार था, प्रजा को किसी भी प्रकार का अधिकार नहीं था। लगान लिया जाता था, लगान that means कर बोलिए उसको, और इंग्लिश में बोलिए तो टैक्स बोलिए, टैक्स लिया जाता था। लेकिन हाँ, लोकतंत्र में भी टैक्स लेते हैं सरकार। भैया अब तो इतना टैक्स बढ़ गया ना, साढ़े तीन सौ का खाना खाए वो दिन पचास टका ले लिया जीएसटी।
ठीक है, कैसे कैसे जोड़ा, कौन कौन और भी चीज़ें टैक्स जो था इंक्लूड था, पता नहीं किस चीज़ों का, लेकिन अब देखा जाए तो 18 परसेंट जो है आपसे जीएसटी लिया जाता है, ठीक है, 18 परसेंट आप लोग को जीएसटी देना पड़ता है, मतलब सौ रुपया में 18 रुपया आपको जीएसटी के रूप में देना है, टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। अगर मान लिया जाए 300 का अगर खाना खाते हैं ना खाना, तो अठारह का अठारह, अठारह दूना छत्तीस, अठारह तिया चौवन, चौवन गो रुपया लेगा 300 में सीधे सरकार। तो यहाँ पे जो है ये जो टैक्स लेते थे ये अपने हित के लिए टैक्स लेते हैं, ठीक है, लेकिन जो सरकार हमारे लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में जो सरकार है ये जो है हमारे देश और हमारे राज्य को डेवलप करने के लिए ये पैसा लेते हैं। हमारे सरकार जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती है, सुविधाजनक चीज़ होती है, जन कल्याण के लिए उपयोगी चीज़ होते हैं, उन पे वो लोग काम करते हैं। समझ में आ रहा है ना जी? चलो भाई समझ में आ गया। लोकतंत्र, लोकतंत्र में क्या होता था, यही सब बनता रहता था, राजा बेटा बेटा पोता वही सब। लेकिन इसमें क्या होता है, चुनाव होता है। क्या होता है, चुनाव होता है, और प्रतिनिधि, प्रतिनिधि को जो है जनता लोग चुनता है। कौन चुनता है? जनता लोग, जनता चुनता है, चुनता है लोकतंत्र में। लोकतंत्र किसको कहते हैं अगर पूछ दे, जनता का, जनता के द्वारा, ठीक है, तथा जनता के लिए। शासन व्यवस्था को, शासन व्यवस्था को अतिरिक्त दो बार लिखा व्यवस्था को लोकतंत्र कहते हैं, लोकतंत्र कहते हैं। और ऐसा किसने कहा था, ये बात, ये लाइन किसने कहा था अगर पूछ दे एग्जाम में, तो अब्राहम लिंकन लिख देना, ठीक है। तो भैया ये सब चीजें ना देना जरूरी था आप लोग को, कोई दिक्कत नहीं। तो भावी समाज लोकतंत्र की जिम्मेवारी और उद्देश्य पर एक टिप्पणी लिखने के लिए बोल रहा है। तो वर्तमान में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था संसार के अधिकतर देशों में देशों अपना रहे हैं, क्योंकि लोकतंत्र में लोगों के कल्याण की बातें के बातों को प्रमुख प्रमुखता दी जाती है। आज लोकतंत्र अपनी जड़ें जमा चुका है, अर्थात धीरे-धीरे परिपक्वता, परिपक्वता की ओर अग्रसर हो रहे हैं, मतलब धीरे-धीरे जो है ये और भी मजबूत हो रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं। ओके, कोई दिक्कत जी नहीं ना? चलो ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे भैया, क्या है टेंशन ले रहे हो।
हाँ कोई दिक्कत नहीं। हाँ अब देखो यहाँ पे है लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के बारे में मैंने आप लोग को बता ही दिया, फिर से समझ लीजिए। लोकतांत्रिक इधर जो है इसको थोड़ा सा ये लॉन्ग टाइप प्रश्न था तो इसलिए थोड़ा और लिखना है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसके अंतर्गत लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनकर संसद या विधानसभा में भेजते हैं और यह लोगों के कल्याण, सामाजिक समानता, आर्थिक समानता और धार्मिक समानता इत्यादि के पक्षधर होते हैं। इसी शासन तंत्र के अंतर्गत लोक कल्याणकारी राज्य बनाया जाता है, बनाया जा सकता है। इस शासन व्यवस्था में जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनता है और वे अपने प्रतिनिधि जनता की भलाई के लिए कार्य करता है। जो प्रतिनिधि को जो चुना जाता है वो जनता के भलाई के लिए काम करता है, लेकिन कुछ कुछ ऐसे ऐसे नेता है जो अपने भलाई करने लगता है, ठीक है। तो मैंने आप लोग को बताया था जो पूरे देश पर राज करे उसको क्या कहते हैं, केंद्र सरकार या संघीय सरकार। मैंने आप लोग को बताया था ना जी, केंद्र सरकार पूरे देश पर, ठीक है, पूरे देश पर किसका शासन, केंद्र सरकार का। राज्य सरकार, सरकार राज्य पे शासन, राज्य पर शासन। तो राज्य सरकार का कहाँ तक रहता है, राज्य तक ही रहता है शासन व्यवस्था। ये जो है पूरे देश के लिए काम करेगा, कानून बनाएगा, ये अपने राज्य के लिए काम करेगा। जैसे कि आपका मुख्यमंत्री अभी के डेट में देखा जाए तो नीतीश कुमार जी हैं, है कि नहीं, और भलाई के लिए कार्य करते हैं। I hope ये चीज़ें समझ में आ गया होगा आप लोग को। आइए <clears throat> और भी चीज़ें हैं क्या? हाँ, लॉन्ग वाला है ना। वर्तमान समय में लोकतंत्र का क्रमिक विकास इस बात का सूचक है, यह शासन व्यवस्था औरों से अच्छा है। लोकतंत्र जो है, लोकतंत्र जो है और शासन व्यवस्था से क्या है, बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में क्या होता है, लोग जो है अपने मर्जी के हिसाब से कुछ नहीं कर सकते हैं, जो संविधान है उसी के तौर तरीके से काम करना होगा, उसे अपने लिए भलाई नहीं करना, जनता की भलाई करना होगा, ठीक है। लोकतंत्र ऐसा एक ऐसा आधार प्रस्तुत करती है जिसमें लोगों के कल्याण के साथ साथ समाज के विकास का भी संभव हो। यह भावी समय के लिए एक ऐसे आधार प्रस्तुत करती है जिसमें लोगों के कल्याण की भावना छुपी होती है। लोकतंत्र दीर्घकालीन उद्देश्य है। लोकतंत्र जो है दीर्घकालीन उद्देश्य है एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, जिससे आम लोग को विकास, आर्थिक समानता, धार्मिक समानता एवं सामाजिक समानता निर्हित होती है। इस प्रकार लोकतांत्रिक भावी समाज के लिए जिम्मेदारी पूर्ण कार्य करती है। ओके, कोई दिक्कत जी नहीं ना?
चलो भाई ये और भी बड़ा है, हाँ ग्यारह नंबर को समझ लेते हैं, कोई दिक्कत, बहुत जबरदस्त तरीका से आपको समझाते हैं। भारत में, भारत में किस तरह जातिगत असमानताएं जारी है, ठीक है, जातिगत असमानताएं जारी है, असमानताएं मतलब समझ रहे हैं, अलग है, ठीक है। अब देखिए वो बात समझिए, ठीक है, और ये चीज आप लोग आंखों से देखे होंगे, भारत में अलग अलग तरह के जाति हैं, है कि नहीं जी। बढ़ई है लकड़ी काटेगा, जो, जो बढ़ई जाति में जन्म ले लिया वो लकड़ी काटेगा, ग्वाला है दूध दुहेगा, ठीक है, नाई है बाल काटेगा, ठीक है, ये सब जो है, ये और भी माली है फूल बेचेगा, तो मतलब जाति के अनुसार पेशा दे दिया गया है, ठीक है, पेशा दे दिया गया है। अब छात्र जो छात्र जाति है वो पढ़ेगा, है कि नहीं, जो मास्टर जाति है, शिक्षक के जाति है, वो क्या करेंगे, बच्चे को पढ़ाएंगे, क्या है कि नहीं। भारत में किस तरह के जातिगत असमानताएं जारी है समझिएगा। अभी लेकिन अब जो है लोग जो है पढ़ा लिखा हो गया, अब इस चीज़ों को नहीं मानते हैं, ठीक है। देखिएगा नाई लोग जो है, नाई वाला काम, बाल काटने वाला लोग अलगो अलग जाति के, जो दूसरे जाति के लोग रहते हैं वो काम करते हैं। काम करना कोई गलत बात नहीं, वो पहले चल रहा था, अभी भी कुछ ना कुछ है इस चीज़ों का प्रकोप अपने भारत के ऊपर, समझते हैं। ओके, आइए, भारत में भिन्न भिन्न जाति के लोग रहते हैं, चाहे वे किसी धर्म से संबंध रखते हो, जहां जातिगत विशेषताएं पाई जाती है, क्योंकि भारत जो है विविधताओं का देश है, ठीक है। भारत की तरह दूसरे देशों में भी पेशे के आधार पर वंशानुगत पेशा एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में स्वयं ही चला जाता है, ठीक है। जैसे हमारे दादाजी, हमारे दादाजी जो काम किए वही हम लोग के पिताजी भी किए, और कल के डेट में जो है मेरे बेटे या मैं खुद उस चीज़ों को करूं, ये वंशागत चलते आ रहा है, चलते आ रहा है। भैया ना ये लाओ, बाल काटना ही होगा, बाल काटना ही होगा। लेकिन अब, अब की जो बात है, अब वक्त बदलते नजर आ रहा है। अब लोग जो है जो मर्जी जो काम होता है वो लोग करने लगा है, कोई दिक्कत नहीं। अरे भाई हम कोई भी जाती हैं, क्या मतलब आपको, काम से ना मतलब है, ऐसा थोड़े है। एगो बात बताइए, नाइए लोग को बाल काटने आएगा, काहे दोसर जाति को बाल काटने नहीं आएगा? आएगा। कोई अपने माँ के गर्भ से जो है कोई काम सीख के नहीं आता, यही पृथ्वी पे ही उसे हर तरह की नॉलेज, हर तरह की संस्कार उन्हें मिलती है। जो बच्चे जन्म लेते हैं उन्हें ये भी नहीं पता है क्या बोलना है, नहीं बोलना है, कुछ नहीं बोल पाते हैं, उन्हें नहीं पता। अब मान लो जो एगो बात बताते हैं, मान लिया जाए हमारी बेटा हुआ या बेटी हुई हमको, तो हम अपने बेटा या बेटी को जो है भेज दिया अमेरिका, जाओ बेटा तुम वहीं रहना, वहाँ पे वो ढलेगा, दस साल बारह साल बाद आएगा, ओ पापा <laughs> डैडी, मतलब इस तरह से बोलेंगे, जो इस तरह से अंग्रेजी वो लोग का जो है अच्छा स्ट्रांग रहता है, अमेरिका का संस्कार और भाषा वो लोग सीख जाएंगे, पहचानेगा ही नहीं। यहाँ आएंगे देखे बाप रे दोस, दोस, दोसर दुनिया में आ गए हैं, ये लोग कैसे बात करते हैं। तो यही चीज़ें होती है। कोई, मैंने आप लोगों को क्या बताया, कोई भी अपने माँ के गर्भ से कोई काम सीख के नहीं आता है, यही दुनिया जगत में जो है उसे हर तरह के काम और हर तरह के संस्कार, हर तरह के वार्तालाप उसे सीखना पड़ता है। क्या आपको पता है, आप जब पाँच साल के थे या दो साल के थे, आपको पता ये भी नहीं होगा किताब के अक्षरों को हम कैसे पढ़ेंगे। जब दो साल के थे तो उस समय भी आप लोग को समझ में नहीं आता है। जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उन्हें मम्मी पापा ना सिखाते हैं बोलने के लिए, बोलो बेटा पापा पापा, तो धीरे धीरे करने लगता है पापा पापा करने लगता है, मम्मी मम्मी, वो धीरे धीरे भाषा को सिखाते हैं, है कि नहीं। तो ये चीज़ें होती हैं। तो क्यों ना हम अपने कामों को बदल सकते हैं, जिस काम में हमें मन नहीं लगता वो काम क्यों करें, क्यों करें भाई? यही चीज़ें होती हैं। अब बदलने लगा, लेकिन भारत की, भारत की तरह दूसरे देशों में पेशे के आधार वंशानु, वंशानुत है और पेशा एक ऐसी पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्वयं ही चला आता है। पेशे पर आधारित सामुदायिक व्यवस्था ही जाति कहलाती है और यह व्यवस्था अस्थाई हो जाती है और यह जो है अस्थाई हो जाता है। श्रम विभाजन का अतिवादी रूप कहलाता है। इसको जो है अतिवादी रूप, ये चीज समझिए, श्रम विभाजन का अतिवादी रूप कहलाता है। श्रम विभाजन मतलब मजदूर, श्रम मीन्स क्या होता है, मजदूर लोग का विभाजन हो जाता है, अलग अलग काम करने लगता है। अरे भैया अति जो चीज़ आपको नहीं आ रहा है, जो चीज़ आपको, जो चीज़ के लिए आप इंटरेस्टेड नहीं हो, वो फिर आप काम क्यों कर रहे हैं भाई? आपका मन जो चीज़ में लग रहा है, जो काम आप अच्छे तरह से कर सकते हैं और कहते हैं कि I can do it, मतलब इस काम को मैं ही कर सकता हूँ, तो भैया वो काम होगा ही, पॉसिबल है, वो कर सकते हैं आप। अब मान लिया आपको लकड़ी चीरने नहीं आता, आपको कहिए हम बड़े ही हम लकड़ी चीरेंगे, तो ये गलत है, this is wrong, है कि नहीं? चलो भाई, इससे क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी। भैया आपका काम करने का मन नहीं लगेगा, लकड़ी काटने का मन नहीं लगेगा, फिर आप काम नहीं करोगे, काम नहीं करोगे तो क्या रहोगे, बेरोजगार रहोगे। इसलिए जिंदगी में आपके साथ भी आएगा वो वक्त जब आपकी उम्र जो है 24 से 25 साल की होगी, तो आप भी सोचेंगे कि हमें क्या करना है। तो याद रखना उस वक्त जो चीज़ में आप इंटरेस्टेड हो, जो काम को आप अच्छी तरह से कर सकते हो। अब ये नहीं कि दस से बारह साल उम्र होगा आप लोग का, पंद्रह साल, तो अब ये से सोचना शुरू नहीं। जब आप मैच्योर हो जाएंगे, 25 साल के हो जाएंगे, 24 साल 25 साल की जब आपकी उम्र होगी, उस समय जिस चीज़ में आपका काम करने में, जो काम करने में मन लगे वही काम करना। ओके, जिसे हम जाति के नाम से पुकारने लगते हैं। एक आ, यह एक खास अर्थ में समाज में दूसरे समुदाय में भिन्न हो जाती हैं। इस प्रकार के वंशानुगत पेशा पर आधारित समुदाय जिसे हम जाति कहते हैं और इस इनकी पहचान अलग अलग समुदाय के रूप में अलग अलग इस समुदाय के सभी व्यक्तियों का एक ही एक या मिलती जुलती पेशा होती है। इनकी पहचान अलग समुदाय के रूप में नहीं होती है, ठीक है, और इस समुदाय के सभी व्यक्तियों या मिलती जुलतियाँ पेशा ही होती है, ठीक है। ओके, कोई दिक्कत हुआ जी समझने में? और भी चीजें हैं समझते हैं। इनके बेटे बेटे, अब यहाँ पे एक और चीज आ जाता है, कंडीशन अप्लाई, कंडीशन ये अप्लाई हो जाता है भैया। एक और चीज यहाँ पे बेरोजगारी के साथ लव मैरिज वाला आजकल तो पर, प्रकोप बढ़ ही रहा है, देख ही रहे ना, समझ रहे हैं आप लोग, मत करिएगा, पक्का पता है। चलो भाई, तो ये जो है धीरे धीरे जो जाति के अनुसार आपने क्या देखा कि जाति के अनुसार आपको पेशा दिया जाता है, काम दिया जाता है। भैया अब क्या होता है कि जातीय से जाति का विवाह होगा, मतलब विवाह करने के लिए अपने जाति से विवाह कीजिएगा, समझे कि नहीं समझे? हालांकि अब जो है लव मैरिज होने लगा, लव मैरिज में जात जाति पाति नहीं देखता है, जो जात रहे आराम से शादी कर लेता है। ये युवा लोग का सोच धीरे धीरे बदल रहा है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो लव मैरिज सही है, दहेज का खर्चा बच जाता है। चाहे अधिकतर देखा जाए लव मैरिज में दहेज वगैरह नहीं दिया जाता है, कहा है कि उसमें तो लड़का लड़की का अलग सिर्फ मन रहता है, बाकी गार्जियन चाहेंगे कि इंटर कास्ट में शादी हो, दोसर कास्ट में शादी हो, पॉसिबल ही नहीं है। गार्जियन कभी आपके नहीं चाहेंगे कि आप किसी अदर कास्ट में शादी करो, लेकिन आपका संविधान कहता है कि अगर आप मैच्योर हो, आपकी उम्र जो है शादी करने लायक है, जो उम्र आप लोग का तय किया गया लड़का का लड़की का 18 साल और लड़का का 21 साल के बाद अगर आप लोग का उम्र है तो आप कानूनी तरीके से आप शादी कर सकते हैं, बट आप लोग नहीं करना, ठीक है। तो ये चीज़ें होती है और शादी विवाह करने में भी ये समस्या उत्पन्न होती है, ठीक है। इनके बेटे बेटियां का शादी सदा लिखा हुआ है, शादी आपस के समुदाय में ही होते हैं और खान पान भी समान समुदाय में होते हैं, ठीक है। और अन्य समुदाय में इनके संतानों की शादी ना हो तो ना हो सकती है। क्या करा है कि अन्य समुदाय में इनके संतानों की शादी ना तो हो सकती है और ना ही कराने की कोशिश करते हैं। गार्जियन कहेंगे कभी कर लो दूसरे जाति से शादी, नहीं कहेंगे, अपना जाति में नहीं है लड़की की, आए यही चीजें होती है। महत्वपूर्ण पारिवारिक आयोजन और सामुदायिक आयोजन में अपने समुदाय के एक पंथ में बैठकर भोजन करते हैं। कहीं ना कहीं तो ऐसा देखा गया है कि अगर एक समुदाय के बेटा या बेटी दूसरे समुदाय के बेटा या बेटी से शादी कर लेता है तो उसे पंथ से काट दिया जाता है और उसे क्या किया जाता है, अपने समुदाय से हटाकर दूसरे समुदाय में वैवाहिक संबंध बनाने के लिए, बनाने वाले परिवार को समुदाय से निष्कासित कर दिया जाता है। आज के डेट में अगर देखा जाए तो अगर आप अपने, अगर आप अपने जाति से शादी नहीं करते हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, तो दोनों लड़का और लड़की साथ में उनके परिवार को भी गांव से निष्कासित कर दिया जाता था उस समय। अब जो है बदलाव हुआ, लोग धीरे-धीरे शिक्षित हुए। हम्म, ये चीजें थी। आइए बारह नंबर प्रश्न को देखते हैं। देखो पूरा डिटेल से आप लोग को समझाएंगे ना तो याद रहेगा, समझे कि नहीं। आइए बारह नंबर है कि क्यों सिर्फ जाति के आधार पर भारत में चुनावी नतीजे तय नहीं हो सकते हैं, इसके दो कारण दे। क्यों जा, सिर्फ जाति के आधार पर चुनावी, अ, नतीजे तय नहीं हो सकती है, इसके कारण बताइए। बताइए भारत में जाति के अनुसार चुनाव होगा तो उस हिसाब से तो हमको लग रहा है कि अभी देखा जाए, समझा रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा जो जाति है, अ, उम, बहुत सारे जाति हैं जिनकी संख्या ज़्यादा है। जिस जाति का संख्या अगर अधिक है उसको संख्यावाद बोलते हैं, और अल्पसंख्यक किसको कहते हैं, बहुसंख्यक बोलते हैं। जिसकी संख्या ज़्यादा हो बहुसंख्यक, और जिसकी संख्या कम हो अल्पसंख्यक बोलते हैं उसको, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में क्या होगा, बहुत सारी दिक्कतें हो जाएगी। और यहाँ पे जो प्रश्न कह रहा है सिर्फ जाति के आधार पर भारत में चुनावी नतीजे नहीं हो सकती है, इसके रीज़न है कि भारत में जो है विभिन्न प्रकार के जाति पाए जाते हैं, हर एक समुदाय और धर्म और जाति के लोग हैं, इसलिए यहाँ पे एक जाति हो मिल के किसी भी पार्टी या बहुमत को पूर्ण रूपेण नहीं कर पाएगा, इसलिए भारत में तय नहीं होती। अगर सिंपल सी भाषा में लिखना है, समझिए आप यहाँ पे किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का गठन इस प्रकार नहीं किया जाता है जिससे मात्र एक जाति का मतदाता रहे। ऐसा हो सकता है कि एक जाति के मतदाता की संख्या अधिक हो सकती है, परंतु दूसरे जाति के मतदाता भी निर्णायक भूमिका निभाते हैं। ऐसा थोड़े है कि सिर्फ जो जाति है उसी जाति के निर्वाचित जो लोग हैं वही आएंगे, समझे यहाँ पे जी। किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का गठन इस प्रकार नहीं किया गया है जिसमें मात्र एक जाति का मतदाता रहे। ऐसा हो सकता है कि एक जाति के मतदाताओं की संख्या अधिक हो, मतदाताओं की संख्या अधिक हो, ऐसा हो सकता है कि जाति मतदाताओं की संख्या अधिक हो सकती है, परंतु दूसरे जाति के मतदाता भी निर्णायक भूमिका निभाते हैं। दूसरे जाति के जो लोग रहते हैं, जो दूसरे जाति के जो मतदाता, दूसरे, परंतु दूसरे जाति के मतदाता भी निर्णायक भूमिका निभाते हैं। जो दूसरे जाति के मतदाता रहता है वो की करता है, उनको वोटे नहीं करता है। जब जातीय आधार पर हो रहा तो वो दूसरे के वोट देते हैं, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। अतएव हर पार्टी एक या एक से अधिक जाति के लोगों को भरोसा करना चाहता है। लोग जो है सत्ता में आने के लिए आप एक जाति से नहीं, पूरे देश में, पूरे राज्य में आपका वर्चस्व अधिक होना चाहिए। देखो भाई, जो जिसका वर्चस्व अधिक होता है ना, तो उसको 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 जाति से नहीं पुकारा जाता है, उसको जाति से नहीं पुकारा जाता है। मान लिया जाए बहुत सारे वैसे वैसे नाम आपको मिल जाएगा जिसे जाति से नहीं पुकारा जाता, इसे वो लोग फेमस हैं। चलिए, अगर जातीय भावना अस्थाई और अटूट होता तो जातीय गोलबंदी पर सत्ता में आने वाली पार्टियां कभी नहीं हार, कभी हार नहीं होता। अब देखो क्या होता, अगर जातीय भावना स्थानीय और अटूट हो जाता, मतलब जातीय भावना आ जाता लोगों के मन में, कुछ भी हो हम अपने जाति के वोट देंगे, तो जातीय गोलबंदी पर सत्ता में आने वाली पार्टी कभी हार नहीं सकती। यह माना जा सकता है कि क्षेत्रीय पार्टी क्षेत्रीय पार्टी जातीय गुटों से संबंध बनाकर सत्ता में आ जाते हैं। जो क्षेत्रीय पार्टी, मान लिया जाए मुखिया जी हो गए, मुखिया हो गए, सरपंच हो गए, समिति हो गए, ये लोग जो है गांव के जो लोग होते हैं उसमें जातिवाद आ जाता है, जातीय के वोट देंगे, हो चलो ना अपने जाति बनते, की दिक्कत है, ध्यान दो ओकरे वोट, ये सब चीज़ें होता है। क्षेत्रीय पार्टी में जातीय गुटों से संबंध बनाकर सत्ता में आ जाते जाएं, परंतु अखिल भारतीय चेहरा पाने के लिए जाति विहीन सांप्रदायिकता के पूरे विचार रखना आवश्यक होगा। सांप्रदायिकता मतलब क्या हो गया, धर्म के अनुसार, ठीक है। कोई दिक्कत हुआ जी समझने में? नहीं ना? चलो बारह हो गया, तेरह देख लेते हैं। चलो आइए देखिए, कह रहा है विभिन्न तरह के सांप्रदायिक, सांप्रदायिक का मतलब क्या हो गया, धर्म, राजनीतिक का ब्यौरा दें और सबके साथ एक एक उदाहरण दें। विभिन्न तरह के धर्म राजनीतिक का ब्यौरा दें और सबके साथ एक एक उदाहरण चिपकाएं। समझिएगा, सांप्रदायिकता का मतलब हो गया धर्म, ठीक है।
और सांप्रदायिक राजनीतिक मतलब धर्म के अनुसार राजनीतिक हो रहा है तो उसको बोलेंगे सांप्रदायिक राजनीति। तो यहाँ करा विभिन्न तरह के सांप्रदायिक राजनीति का ब्यौरा दें। सांप्रदायिक राजनीति किसको कहेंगे? धर्म के अनुसार या धर्म के बलबूते राजनीतिक में आना क्या हो जाएगा? सांप्रदायिक राजनीति होगा। ओके, तो सांप्रदायिकता की सोच प्राय अपने धार्मिक समुदाय को प्रमुख राजनीति में बरकरार रखना चाहता है। जो लोग बहुसंख्यक समुदाय के होते हैं उनकी यह कोशिश कोशिश बहुसंख्यक वाद का रूप ले लेता है। उदाहरण उदाहरण स्वरूप समझिए, श्रीलंका की सिंहली। श्रीलंका में एक जगह था, श्रीलंका में क्या था? सिंहलियों का बहुसंख्यक था। श्रीलंका में क्या था? सिंहली लोग की जो संख्या था अधिक था। यहाँ पर लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक सरकार ने भी सिंहली समुदाय की प्रभुता कायम रखने के लिए अपनी बहुसंख्या प्रस्ति तहत कई कदम उठाए। जो सिंहली लोग थे वहाँ पे ज़्यादा थे और राजा भी उनको ज़्यादा मानते थे, उनको और भी चीज़ों का अधिकार उन्हें ज़्यादा दिया जाता था। 1956 में सिंहली को एकमात्र राजभाषा के रूप में घोषित कर दिया। जो सिंहली था वो लोग का एक भाषा था और सिंहली को राजभाषा के रूप में क्या कर दिया गया? घोषित कर दिया। <clears throat> घोषित करना 1956 में घोषित कर दिया था, ठीक है। और विश्वविद्यालय और सरकारी नौकरियों में सिंहलियों को प्राथमिकता देना, बौद्ध धर्म के संरक्षण हेतु कई कदम उठाना उठाना आदि। तो आपको मैंने क्या बताया, सांप्रदायिकता राजनीति किसको कहेंगे? जिसमें अपने धर्म के लोगों को, अपने समुदाय के लोगों को बरकरार रखना, उसे ही क्या कहेंगे? सामुदायिक राजनीतिक कहेंगे या राजनीतिक बन राज सरकार बनाना। ये सिंपल सी बात है यहाँ पे। दूसरी बात यहाँ पे था कि एक एक उदाहरण करके समझाएं तो 1956 की कहानी थी। श्रीलंका में जो है सिंहली लोग जो थे अधिक था, ठीक है, और तमिल लोग जो, तमिल और फ्रेंच और सिंहली, तीन तरह के लोग थे श्रीलंका में, तमिल, फ्रेंच और सिंहली। तो ये जो सिंहली लोग थे इनकी संख्या अधिक थी, तो अधिक रहने के बावजूद सरकार को लगा भैया एक रेस हम जीतिए जाएंगे, कौन दिक्कत है, बाकी तमिल उमिल को छोड़ो, ठीक है। और इसी को जो है सारा सुविधा वगैरह देने लगा और 1956 में क्या किया, राजभाषा घोषित कर दिया सिंहली का, ठीक है। और नौकरी वगैरह भी सिंहलीय लोग को देता था, बाकी लोग को तमिल वगैरह लोग को नहीं दिया जाता था। और सांप्रदायिकता के आधार पर राजनीतिक गोलबंदी सांप्रदायिकता का दूसरा रूप है। हेतु धर्म गुरुओं, ठीक है, पवित्र प्रतीकों, धर्म गुरुओं और भावनात्मक अपील आदि का सहारा लिया जाता है। उदाहरण, चुनाव के वक्त हम देखते हैं कि किसी खास धर्म के अनुयायी से किसी पार्टी विशेष के पक्ष में मतदान कराने की अपील कराई जाती है। सांप्रदायिकता के आधार पर राजनीति गोलबंदी गोलबंदी सांप्रदायिकता का दूसरा रूप है। अब यहाँ पे कहानी समझ में आ रहा है। अब मान लिया जाए, मान लिया जाए अब जो धर्म की बात चल रहा है, धर्म पे राजनीति कैसे खेलता है नेता लोग, ये समझिए। अब देखो कोनो बाबा हो गया, सिंपल सी बात है कि धर्म में कौन आएगा, बाबे लोग धर्म के बारे में बताते हैं, जो बाबा पंडित लोग होते हैं, ठीक है, जो सबके लिए कल मतलब विचार रखते हैं, अपने उपदेश देते हैं, वही सब लोग। अब मान लिया जाए कोनो ने ज़्यादा बोल देंगे तो बस लोगों को लगने लगेगा भैया ये क्या डायरेक्ट नहीं बोलना चाहिए उस चीज़ों को, आप समझ ही रहे होंगे। हम्म। नेता लोग क्या करता है, देखता है जिसका फैन फॉलोइंग बढ़ गया, जकरा लोग लो, लोग जो है जिनकी बात को अधिक सुनता है, अधिक उन लोग को चाहता है, तो बाबा में सटेगा, ठीक है, बाबा में सटेगा, बोलेंगे बाबा दे देते हैं एक करोड़, खाली एक बार बोल दीजिएगा, बस बाबा बोल दिया। बाबा बोलेंगे नहीं, बस सिर्फ उनके साथ दो चार गो फोटो तोटो मारेंगे, ये बढ़िया है वो बढ़िया है, बोल दिया। जनता को लगेगा जब बाबा बोल रहे हैं कि बढ़िया है तो हम लोग काहे न वोट दे देंगे। तो ये होता है, क्या कहते हैं, धर्मगुरु और भावनात्मक अपील आदि का सहारा लिया जाता है। चुनाव के वक्त हम देखते हैं कि किसी खास धर्म के अनुयायी से किसी पार्टी विशेष के पक्ष में मतदान कराने की अपील कराई जाती है। ये सब चीजें भी होती ही है। ओके, आगे समझिए, सांप्रदायिकता का सबसे भयावह रूप तब होता है जब संप्रदाय के आधार पर हिंसा, दंगा, नरसंहार होता है। ठीक है, जो धर्म के नाम पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई वगैरह वगैरह की करता है, नेता लोग और बाबा लोग इसे लड़ाने का काम करता है। वो कहता है हमारा धर्म बड़ा, वो कहता है हमारा धर्म बड़ा, उसका धर्म खराब है, इसका धर्म खराब है। लेकिन उनको जाके बोलो कि भैया आपसे पढ़े लिखे अच्छे आदमी ना संविधान लिख के गया है, आप उस चीज़ों को भी एक बार उल्टा के देख लीजिएगा ना, आपकी डिग्री क्या थी और उनकी डिग्री क्या थी, एक बार जाके चेक कर लीजिएगा। और वो संविधान में लिख के गया, कोई भी व्यक्ति है अपने धर्म को मान सकता है, उसमें कोई भी बुराई नहीं है। उतना औकात है तो भैया एक बार धर्म बदल, सॉरी वो क्या कहते हैं, संविधान बदल के देखने लो, पहले जितना पढ़े थे ना उतना पढ़ लेना पड़ेगा। वो बाबागिरी नहीं किए थे, समझ में आ रहा है ना ये चीज़ें। तो सांप्रदायिकता का सबसे भयावह रूप तब होता है जब संप्रदाय के आधार पर हिंसा, दंगा, नरसंहार होता है। विभाजन के समय हमने इस त्रसादी को झेला। आज़ादी के बाद भी कई जगह में बड़े पैमाने पर सांप्रदायिकता फैली थी।
ओके, चलो भाई ये चीज समझ में आ गया आप लोग को। तेरह नंबर का प्रश्न जो था विभिन्न तरह के सांप्रदायिकता राजनीति का ब्यौरा दें और सबके साथ एक एक उदाहरण दें, तो इसके बारे में हम आप लोग को समझा ही दिए, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब आते हैं चौदह नंबर, और चौदह नंबर वाला जो है प्रश्न है एकदम जबरदस्त प्रश्न है, समझिएगा। कह रहा है कि जीवन के विभिन्न पहलुओं का जिक्र करें कर जिसमें भारत में स्त्रियों के साथ भेदभाव या कमजोर स्थिति में है। अब भैया एक बात बताइए, और अभी भी भारत की जो है महिला लोग जो है उनको घर से निकलने का अलाउ नहीं करते हैं, उन्हें अनुमति नहीं दिया जाता है। कुछ समय पहले की अगर मैं कहानी आप लोग को बताऊं तो महिला लोग का जो है आ, काम एक सीमित होता था। महिला लोग जो है सिर्फ घर के काम में हाथ बटाती थी, घर और खेतों के काम में ही रहती थी और किसी दूसरे लड़का से उन्होंने बात भी नहीं करने दिया जाता था, और भी बहुत सारी चीज़ें। और उसके बाद धीरे धीरे डेवलप हुआ, लोगों का मन बदलने लगा। तो गांव में जब विद्यालय खोला गया तो विद्यालय जहां तक गांव में रह गया ना, वहीं तक उनके पिताजी उनको पढ़ाएंगे। काहे कि पिताजी को लगता है इनको पढ़ा के हमको क्या फायदा है, केकरो हाथ पकड़वाना है। ये सोच हो जाती है कुछ लोगों की, सबकी नहीं, कुछ लोगों की। और उसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें हैं। लड़का डॉक्टर बन सकता है, लड़की डॉक्टर नहीं बनती है, बनती है ना आज के डेट में, देख ही रहे हैं, बन ही रहा ना। लेकिन पहले की बात बता रहे हैं, किताब में जो दे रखा, पहले ऐसा नहीं था। जितना वो मिडिल स्कूल रहे या प्राइमरी स्कूल रहे, आपके गांव में जो स्कूल रहा वहीं तक बच्चियां पढ़ती थी, उसके बाद नहीं। अब तो देखते हैं कि हमारे देश से दूसरे देश में जाके भी लड़कियां पढ़ रही है। भारत जो है एक विशाल विकासशील देश है जहां स्त्रियों की स्थिति उतनी बेहतर नहीं है जितनी एक विकसित देश में होती है। भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले स्त्रियों की स्थिति बहुत ही विकट थी। आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, आज़ादी के बाद स्त्रियों की स्थिति में बहुत थोड़ा बदलाव आया, लेकिन वह काफ़ी नहीं था। अगर वर्तमान परिदृश्य में देखा जाए तो भारत में स्त्रियों की स्थिति में सुधार हुआ है, परंतु उसके उनके सुधार के लिए बहुत कुछ किया जाना अभी भी बाकी है। अभी भी महिलाओं के साथ कई तरह के भेदभाव होता है। इस बात का संकेत निम्नलिखित तथ्यों से हम प्राप्त करेंगे। आइए समझते हैं। महिलाओं में साक्षरता की दर अब भी चौवन प्रतिशत है, जबकि पुरुषों में छिहत्तर प्रतिशत है। दिख रहा है ना, साक्षरता मतलब पढ़ी लिखी महिला कितना प्रतिशत है अभी, तो चौवन प्रतिशत, पुरुष कितना प्रतिशत पढ़ा लिखा है तो छिहत्तर प्रतिशत पढ़ा लिखा है। यद्यपि स्कूली शिक्षा में कई जगह लड़कियां अव्वल रही है, फिर भी शिक्षा, उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाली लड़कियों का लड़कियों का प्रतिशत बहुत ही कम है। इस संदर्भ के लिए माता पिता के नजरिया में भी फर्क है। माता पिता का मानसिकता बेटों पर अधिक खर्च करने की होती है। यही कारण है कि उच्च शिक्षा में लड़कियों की संख्या सीमित मिलती है। आज देखा जाए तो हर जगह आपको लड़की दिख जाएगी, हर जगह ऑटो चलाती हुई लड़की दिख जाएगी। वो आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जो आप कर सकते हो ना, मैं भी कर सकती हूँ, ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन लोगों का नजरिया कब बदलेगा ये पता नहीं है, ठीक है। लोग जो हैं उनके माता पिता, सबसे पहले तो उनके माता पिता जो बेटी जो उनकी भी है, जो जिनके पिता हैं, ठीक है, और वो नहीं चाहते हैं कि अपनी बेटी को पढ़ाएं। स्कूली शिक्षा दिया, हाई स्कूल शिक्षा दिया, उसके बाद कॉलेज भेजने में, अरे भाई लड़की है कैसे भेजूं, उनके मन में ना सवाल आ जाता है। और उसके पीछे भी बहुत सारी रीजनें हैं सवाल आने का। लेकिन उनको ये लगता है अगर मैं अपने बेटे को पढ़ाता हूं तो कल के लिए ये मेरे भविष्य होंगे। लेकिन भैया एक बात बताएं, कोई किसी का भविष्य नहीं बन पाता है। हमने भी देखा है, समाज में भी देखे हैं कि कोई किसी का भविष्य नहीं बनता है, ठीक है ना, कोई किसी के लिए नहीं। एक वक्त आएगा और वो वक्त आपको वो सारी चीजें याद दिलाएगा। तो बस वक्त का इंतजार करना है, ठीक है। इसलिए कम बच्चे कम हो लेकिन उसे अच्छी शिक्षा प्राप्त करें, और जिन बच्चों का जो बनने की, जो करने की इच्छा है, उनके इच्छा को आप चाहें तो हर कुछ कर सकते हैं, उसे मंजिलें दिला सकते हैं, ठीक है। अगर पिताजी बोल देना कि बेटा तुम तुमको जो करना है वो करो, टेंशन मत लो, हम तुम्हारे पीछे हैं, तो वो करेंगे। एक दो नालायक हो जाते हैं, ठीक है। चलो, तो नजरिया में फर्क है। माता पिता की मानसिकता बेटों पर अधिक खर्चा करने की होती है। यही कारण है कि उच्च शिक्षा में लड़कियों की संख्या सीमित है। शिक्षा में लड़कियों की इस तरह पिछड़ेपन का कारण अब भी ऊंची तनख्वाह वाली और ऊंचे पदों पर पहुंचने वाली महिलाओं की संख्या बहुत ही कम हो रही है, क्योंकि महिला पढ़ेगी नहीं तो बढ़ेगी कैसे। अगर बोला जाए कि आरक्षण एक बात बोल रहे हैं, पूरा देश में देखा जाए, देश में महिला महिला को तीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया। क्या दिया गया? आरक्षण, आरक्षण दिया गया। और बिहार में, बिहार में, बिहार में का बा, बिहार में बाहर बा, ठीक है, बिहार में पचास प्रतिशत आरक्षण। का है कि यहाँ पे हमारे नीतीश कुमार जी हैं, ठीक है, नीतीश कुमार पूरे महिला को जो है पूरा नौकरी करवाने में लगे हुए हैं, ठीक है। चलो भाई एक मिनट कॉल आ रहा है, पढ़ा रहे हैं अभी, बाद में बात करते हैं।
चलिए भाई, हाँ, तो ये चीज़ें हैं कि शिक्षा में लड़कियाँ, लड़कियों को, लड़कियाँ इसी पिछड़ेपन के कारण अब भी ऊंची तनख्वाह वाली, ऊंची तनख्वाह वाली पदों पर पहुंचने वाली महिलाओं की संख्या बहुत कम है। ये सब रीजन बता रहे हैं आप लोग को, ठीक है। आगे देखिए, एक सर्वेक्षण के अनुसार एक औरत औसतन रोजाना रोजाना सात घंटा से ज़्यादा काम करती है, जबकि एक पुरुष जो है रोजाना छः घंटे ही काम करते हैं। और फिर भी पुरुष द्वारा किया गया काम को ज़्यादा दिखाई पड़ता है क्योंकि उसे उससे आमदनी होती है। और हालांकि औरतें भी ढेर सारी ऐसी काम करती हैं जिससे प्रत्यक्ष रूप से आमदनी होती है, लेकिन इनका ज़्यादातर काम घर के चार दीवारी के अंदर होता है, इसके लिए उन्हें पैसा नहीं मिलते हैं, इसके लिए औरत का जो है काम नहीं दिखाया जाता। एकदम ज़बरदस्त बात आप लोगों को बता रहे हैं, ठीक है। भैया एक बात बताओ, महिला काम नहीं करते, महिला जो है सबसे ज़्यादा काम करती है। एक सर्वेक्षण के अनुसार पता चला है कि पुरुष जो है छः घंटे काम करते हैं और महिला जो है सात घंटा काम करती है। याद थोड़ा सा दिलाएं, देखो भाई, कोई भी लड़का है अपने जॉब पे जा रहा है, ठीक है, सिंपल सी बात बता रहा हूँ, उनकी पत्नी जो है उनसे एक दो घंटे पहले जगेगी, जगेगी पूरा झाड़ू पोछा सब चीज़ करेगी, पूरा झाड़ू पोछा की, किचन में गई कि जल्दी से हम खाना बना ले, सॉरी पहले नाश्ता, बच्चे का नाश्ता बनाते हैं, फिर बच्चे का नाश्ता हम, अच्छा ये डिजिटल बोर्ड वाला भी लाइट कट गया है, एक बार वन कर लेते हैं। आप लोग टेंशन मत लेना, ये बस कुछ सेकेंड में वन हो जाएगा, पता नहीं क्या हो गया। अच्छा ये इन्वर्टर इन्वर्टर वाला जो है बैटरी वाला प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, कोई नहीं, मैं वन कर लेता हूँ, तब तक पानी पी लेते हैं। तो भाई मैं जो बता रहा था वही चीज़ फिर से बोल रहा हूँ, तब तक ये वन हो जाए। तो वो जो है जैसे बच्चा तैयार करेगी, बच्चा के स्कूल जाने के लिए जो है वो सारा नाश्ता उस्ता बना के फिर बच्चा को टिफिन उपिन करके नहा सुना के कपड़ा वगैरह पहनाएगी और उसको बोलेंगे बाबू जल्दी से स्कूल जाओ। स्कूल गई, फिर वो अपने पति के लिए नाश्ता बनाएगी, तैयार की फिर से, और वो फिर अपने पति को नाश्ता दिया, बरस जाके मुंह सुतले रहेंगे, बरस बरस कीजिए जी, चाय दिए। उसके बाद जो है और भी सारे काम होती हैं। उसके बाद उनके ससुर जो होते हैं, सास जो होते हैं, उनके लिए जो है खाना वगैरह खिला पिला के लास्ट में जो बचता है बारह एक बजे लोग महिला लोग खाती है। उसके बाद फिर घर का काम आ जाता है, फिर से उसको वो सभी काम करना पड़ता है। तो एक सर्वेक्षण के अनुसार देखा गया कि महिला जो है पुरुष के मुताबिक बहुत ज़्यादा काम करता है, लेकिन महिला का जो काम होता है वो दिखाई नहीं देता। काहे ना दिखाई देता है भैया? काहे कि वो महिला जो है अपने चार दीवारी, घर के चारे दीवारी में वो काम करती है, इसलिए दिखाई नहीं देता है। और घर में जो काम होता है उनका आमदनी नहीं होता, मतलब पैसा नहीं मिलता, इसलिए उसका काम का कोई महत्व नहीं है। ये चीज़ें होती है। पुरुष जाएगा पाँच सौ रुपया छः घंटे में कमा के आएगा, पैसा आ रहा ना, उसका मतलब है वो सही है।
देखो ये भी एक कंप्यूटर है और डायरेक्ट बंद होने की वजह से इसमें थोड़ा सा वक्त लग रहा है, तो मैं इस वीडियो को अनकट नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि अगर फिर से हम इसको एडिट वगैरह में लगाएंगे तो फिर टाइम लगेगा, इसलिए आप थोड़ा वेट कर लें। और अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा वक्त लग रहा है तो स्किप कर कर करके आगे तक आ जाना है, ठीक है। कोई दिक्कत मैं नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे फिर से एडिटिंग वगैरह करना पड़ जाएगा, इसलिए। चलो भाई जल्दी हो जाए यार, वन क्यों बच्चे की जान ले रहा है तेरी के। देखो भाई हो गया। <clears throat> Objective भी करवा देंगे, टेंशन मत लीजिएगा। लाइट जो है ना कट जाती है, शुक्र है कि वो वाला बचा हुआ था। चलो चलो भाई देख लेते हैं कहाँ पे थे हम लोग। चलिए आ गए हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कहाँ पे थे हम लोग? चलो ये भी हो गया, ये भी हो गया है। हाँ हाँ ये भी मैंने आप लोग को बता ही दिया, और आगे की कहानी यहाँ पे था, ठीक है, दिखाई नहीं देता, ये सब चीज़ बता ही दिए हैं। लैंगिक, चलो लैंगिक पूर्वग्रह, पूर्वग्रह का कला पक्ष, कला पक्ष बड़ा दुखदाई है। जब भारत में, भारत के अनेक हिस्से में माँ बाप को सिर्फ लड़कों, लड़के की चाह, चाह होती है तो लड़की जन्म लेने से पहले हत्या कर देने की प्रवृत्ति इस मानसिकता का परिणाम है। तो उसके बाद देखो लड़की के साथ जो अन्याय मैंने आप लोग को बताया, ये चीज़ उसका काम वगैरह भी नहीं दिखता है, आना ताना चलते रहता, जो काम था जेन्युइन मैंने आप लोग को बताया। साथ में एक और चीज़ होती है, ठीक है, कुछ कुछ ऐसे इंसान हैं जो जैसे गर्भ में ही अपनी बेटिया को जो है जान जान ले लेते हैं, वो भी चीज़ें इसमें दिया गया है कि लैंगिक पूर्वग्रह मतलब लैंगिक पूर्वग्रह से पहले कला पक्ष बड़ा दुखदाई होता है। भारत के अनेक हिस्से में माँ बाप जो है सिर्फ लड़कों की चाह करते हैं और लड़की जन्म लेने से पहले उनकी हत्या कर देने की प्रवृत्ति इसी मानसिकता का परिणाम स्वरूप है। उनको मैं कहना चाहता हूँ भाई एक बात बताओ, अगर सिर्फ लड़के को ही जन्म देना सही है तो फिर अपने लिए पुतों का है ढूंढते हैं, बहू नहीं ढूंढना चाहिए।
ये चीज़ें याद रखना, अगर आप बेटे पैदा कर रहे हैं तो आपको बेटी भी आपके लिए ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप किसी के बेटी को लाइएगा तो आपसे भी कोई किसी का बहू का बहू हो जाए, किसी का घर बस जाए, वो बेहतर होता है। चलो कोई नहीं, आप लोग खुद समझदार हो, इस चीज़ को समझ सकते हो। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न को करते हैं कि भारत की विधायिकाओं में महिलाओं की प्रतिनिधित्व की स्थिति क्या है। हालांकि अब थोड़े थोड़े करके ये सुधरा है, लेकिन पहले जो था ये पूरे तरह से गड़बड़ था। भारत में महिला का आंदोलन मुख्य मांगों से सत्ता में भागीदारी की सर्वोपरि रही है। देखो महिला जो है, जैसे आपको मैंने आप लोग को एक आंदोलन बताते हैं, चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन में कौन थी? महिला लोग थी, ठीक है। <clears throat> चिपको आंदोलन में कौन? तारी विरोधी आंदोलन, तारी विरोधी आंदोलन, विरोधी आंदोलन, इसमें कौन थी? महिला थी, ठीक है। आगे चलिए, आगे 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 आगे, नर्मदा, नर्मदा, नर्मदा घाटी परियोजना, इसमें कौन था साथ? महिला था। और ये सब आंदोलन में कौन थी? महिला का ही ज्यादातर हाथ था, ठीक है। तो भारत में महिला आंदोलन का मुख्य मांग में सत्ता में भागीदारी की मांग सर्वोपरि रहा। तो भारत में जो था धीरे धीरे करके महिला भी जो है होशियार होने लगी, पढ़ी लिखे, पढ़ने लिखने लगा। अब धीरे धीरे सोच जो है इंसान का डेवलप होते हुए नजर आ रहा होगा आप लोग को, ठीक है। तो महिला लोग जो है अब देखिएगा ऑटो वगैरह भी चलाती है, वो हर काम करने के लिए आ, वो तैनात रहती है कि भैया कोई काम रहे हम करेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, जिससे दो वक्त की हमें रोटी मिल जाए। एक और चीज होता है ना कि डिपेंडेंट होना चाहिए, ठीक है, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उसे अपने पे डिपेंडेंट होना चाहिए। ये नहीं कि पति कमा के देंगे तभी खाएंगे। अरे भाई अगर आपको लगता है कि हम खुद ये काम कर सकते हैं तो आप कीजिए ना, कौन मना कर रहा है, खुद के लिए डिपेंड हो जाइए ताकि दो को बात ना सुन सके उनका, है कि नहीं। ये कहीं ना कहीं सही है, लोगों का मानसिकता खराब है ना। जो लड़की काम नहीं करती, बड़े बड़े जाओ शहर में जाओ बहुत सारी लड़कियां काम करती है, क्या है उनके पति काम नहीं करते? उनके पति भी करते हैं, उनकी पत्नी भी करते हैं, क्या दिक्कत है, काम काम करते हैं, ठीक है। तो सर्वोपरि रहा और औरतों ने यह सोचना प्रारंभ कर दिया कि जब तक औरतों को सत्ता पर नियंत्रण नहीं होगा तब तक इस समस्या का निपटारा नहीं होगा। परिणाम स्वरूप राजनीतिक में इस बात का बहस शुरू हो गया और इस लक्ष्य को प्राप्त करने का सबसे बेहतर तरीका ही होगा कि चुने हुए प्रतिनिधियों का हिस्सेदारी बढ़ाई गई और बढ़ाई गई। अब क्या होता है, विधायिकाओं की भारत में लोकसभा में महिला प्रतिनिधियों की संख्या उनसठ हो गई, फिर यह ग्यारह प्रतिशत के नीचे है, फिर भी यह क्या है, ग्यारह प्रतिशत के नीचे है। पिछले लोकसभा चुनाव में चालीस प्रतिशत था। महिलाओं की पारिवारिक पृष्ठभूमि आधा अपार अपधार क्या है भाई, अपधारी अप इतना ये बल्ब जो है ना, इतना ये लाइट पड़ता है कि आंख जो है अथी हो जाता है, और एक घंटे से प्लस चल रहा है तो होता ही। आपराधिक, ठीक है, पृष्ठभूमि आपराधिक थी, परंतु इस बार पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव में मतदाताओं ने अपरा अपराधियों का को नकार दिया और 90 प्रतिशत महिला सांसद स्नातक है और महिलाओं की प्रतिनिधित्व बढ़ाना लोकसभा के लिए शुभ है। अतः भारत की विविधताओं में महिलाओं की प्रतिनिधित्व पुरुषों की तुलना में बहुत ही कम है। याद रखना आप लोग को पंद्रहवीं लोकसभा, ठीक है, उनसठ हो गया, उसके बाद चालीस प्रतिशत था और धीरे धीरे ये बढ़ते गए। पंद्रहवीं लोकसभा में जो है चुनाव में मतदाताओं की वृद्धियों का नकार दिया गया और नब्बे प्रतिशत महिला सांसद स्नातक है और महिलाओं की प्रतिनिधित्व बढ़ाना लोकतंत्र के लिए शुभ है। अतः भारत की विविधताओं में महिलाओं का प्रतिनिधित्व पुरुषों की तुलना में बहुत ही कम है। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गया आप लोग को? कोई दिक्कत जी? ज़्यादा कुछ नहीं था इसमें। कैसे भूमिका निभाई, धीरे धीरे महिला लोग लड़ने लगे, भैया हमरो साथ ही दीजिए, हमरो अथी दीजिए, धीरे धीरे दिया ये लोग को, अभी तक पूरा तरह से नहीं दिया गया है, लेकिन हिस्सेदारी हुआ है। ठीक है, जो था मैंने आप लोग को बता दिया। और ये रहा सोलह नंबर प्रश्न आपका, ये जो है आप लोग का सब्जेक्टिव का, ये शायद अंतिम प्रश्न है। ठीक है, टेंशन मत लेना मेरे भाई, हम्म, उसके बाद ऑब्जेक्टिव बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो, किन्हीं दो प्रावधानों का जिक्र करें जो भारत को धर्मनिरपेक्ष देश बनाता है। हमारे, हाँ, उत्तर करके लिखना, हमारे संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाज की स्थापना के लिए अनेक प्रावधान किए गए हैं जिनमें दो प्रकार के हैं। ठीक है, यहाँ पे कह रहा है किन्हीं दो प्रावधानों का जिक्र करें जो भारत के धर्मनिरपेक्ष देश बनाता है। दो चीज, ऐसा चीज बताना आप लोग को कि भारत जो है क्या धर्मनिरपेक्ष देश है और क्यों है, उसके दो रीजन बताना है। ठीक है, चलिए समझते हैं। हमारे देश में किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में स्वीकार नहीं किया गया है। ठीक है, श्रीलंका में बौद्ध धर्म, पाकिस्तान में इस्लाम और इंग्लैंड में ईसाई धर्म को जो दर्जा दिया गया है, उसके उसके विपरीत भारत संविधान में किसी भी धर्म को विशेष धर्म का दर्जा नहीं दिया गया है। यहाँ तक कि अगर देखा जाए ना, भारत को जो है हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र की चर्चा चल रही है, लेकिन ये भी अभी तक घोषित नहीं किया गया है। बाकी सभी देशों में लगभग कर दिया गया है।
ठीक है। लेकिन हमारे संविधान बताते हैं कि भारत जो है धर्मनिरपेक्ष देश है, यहाँ पे किसी भी धर्म को विशेष चीज़ों के लिए दर्जा नहीं दिया जाएगा। ओके, आइए दूसरी बात है कि हमारे संविधान के अनुसार धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव असंवैधानिक घोषित होगा। मतलब धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का अगर आप भेदभाव करते हैं वो संविधान के आधार पे आप पे कानून कार्रवाई किया जा सकता, आपको गुनहगार साबित किया जा सकता। ओके, कोई दिक्कत जी नहीं ना, दोनों बता दिए। पहला बात थी आप लोग को जो है आ, हमारे देश में धर्मनिरपेक्षता का कारण है कि यहाँ पे हमारे संविधान में ही लिखा गया है कि भारत के किसी भी धर्म को आ, वो विशेष चीज़ों के लिए दर्जा नहीं दिया जाता है, धर्म को विशेष दर्जा नहीं देता है, यहाँ पे सभी धर्म के लोग होते हैं। चलो भैया अब ऑब्जेक्टिव कर लेते हैं। पता नहीं आप लोग यहाँ तक वीडियो कौन-कौन देख रहे हैं, है कि नहीं। चलो भाई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा ऑब्जेक्टिव में, सब्जेक्टिव में समय लगता है। समझिएगा यहाँ पे सामाजिक विभाजनों को संभालने के संदर्भ में इनमें से कौन सा बयान लोकतांत्रिक व्यवहार पर लागू नहीं होता है? लोकतांत्रिक व्यवहार पर लागू नहीं होता है। चलो भाई, लोकतंत्र राजनीतिक प्रतिद्वंद्वता के चलते सामाजिक विभाजन का छाया राजनीतिक पर पड़ता है, लागू नहीं होता। चलो ये तो लागू होगा। लोकतंत्र में विभिन्न समुदाय के लिए शांतिपूर्ण ढंग से अपनी शिकायत जाहिर करना संभव है। जी बिल्कुल संभव है। लोकतंत्र में सामाजिक विभाजनों का हल करने का सबसे अच्छा तरीका है। जी बिल्कुल अच्छा तरीका है। लोकतंत्र सामाजिक विभाजनों के आधार पर सामाजिक विखंडन की ओर ले जाता है। लोकतंत्र जो है सामाजिक विखंडन करेगा? जी नहीं करेगा, ये गलत बात है। ओके, आइए सातवां नंबर है कि निम्नलिखित में तीन बयानों पर विचार करें। तीन बयान दे रखा है और इसमें से कौन सा सही है समझना है। यहाँ सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं, सोशल डिफरेंस ओवरलैप्स, मतलब यहाँ सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं, सामाजिक अंतर जो है एक दूसरे से टकराते हैं, वहाँ सामाजिक विभाजन होता है। जहाँ सामाजिक अंतर होता है, मैंने आप लोग को बताया था सामाजिक अंतर होता है, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था कि क्या था, जातियों के समूह को क्या बोला जाता है, वर्ण बोला जाता है। और वर्ण के पद कर्म अनुसार मैंने आप लोग को बताया था, पहला पे आप लोग को बताया था कौन, ब्राह्मण, ठीक है, याद रखना। दूसरे पद कर्म पे आप लोग को मैंने बताया था क्षत्रिय, तीसरे पद कर्म पे मैंने आप लोग को बताया था वैश्य, ठीक है, और चौथे पद कर्म पे बताया था मैंने आप लोग को शूद्र, ठीक है, ये बताया था।
तो सामाजिक अंतर क्या होता था, जो ये जो स्वर्ण जाति के लोग थे, ठीक है, स्वर्ण जाति, स्वर्ण मतलब क्या, बड़ा, बड़ा जाति, ठीक है, ये जो थे किस पे, दलित और महादलित पे, और महादलित, ये क्या थे, गरीब और बेघर था। क्या था, गरीब और बेघर था। ये क्या करता था, सताता था इसको, क्या करता था, सताता था, सताता था, ठीक है, सिंपल सी भाषा, दलित और अथी लोग को। तो ये क्या करता, ये जो ये लोग के मन में लगने लगा, ये स्वर्ग सब चीज़ इसको सारा सुख सुविधा हर चीज़ से परिपूर्ण था। ये क्या था, परिपूर्ण व्यक्ति था। तो ये लोग के मन में भावना होने लगा कि भैया वो सब चीज़ से परिपूर्ण, हम अपना अलग समुदाय बनाते अलग, तो ये टकराव होता है। सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं, वहाँ सामाजिक विभाजन हो जाता है। जी बिल्कुल। यह संभव है कि एक व्यक्ति के कई पहचान, ये कोनो बात है, एक व्यक्ति के कई पहचान कैसे होगा, न, गलत है। अच्छा अच्छा अच्छा, सिर्फ भारत जैसे देश बड़े देशों में, सिर्फ भारत जैसे बड़े देशों में ही सामाजिक विभाजन होता है ना, ये भी गलत है। उस हिसाब से देखा जाए तो ये दोनों हमको तीन गो बयान है, तो तीन बयान में तो एक ही गो बयान सही लगता है। तो यहाँ पे यह असंभव है, असंभव, यहाँ पर अ लगा दीजिए, असंभव है कि एक व्यक्ति का कई पहचान हो। बाकी ये आपका ये गलत ही है और ये दूसरा सही है, तो क ख जो है आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत जी नहीं ना। आइए आठवां करा, निम्नलिखित व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंग भेद का विरोधी नहीं था? रंग भेद, अच्छा एक बात बताइए कि महात्मा गांधी जो है अमेरिका से भारत कब आया? जिन बच्चों को याद होगा वो फटाफट से कमेंट कीजिए, ठीक है। केरो याद है जी? नहीं है। देखो अमेरिका में क्या हुआ था, अमेरिका में हुआ था रंग भेद, रंग भेद हुआ था। किस रंग भेद किसको कहते हैं? चमड़ी के रंग के आधार पर, याद रखना। अगर रंग भेद पूछ दे कोई, रंग भेद चमड़ी के आधार, आधार पर भेदभाव, भेदभाव को रंग भेद कहते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ था रंग भेद? काला और गोरा का, काला और गोरा का। ये जो आप देख रहे हैं इसमें करा निम्नलिखित व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंग भेद का विरोधी नहीं थे? लोकतंत्र अगर पहले पूछे रंग भेद कहाँ हुआ था तो अमेरिका में हुआ था, ठीक है। तो ये जो था किंग मार्टिन लूथर, ये भी सही होगा, महात्मा गांधी भी थे, ओलंपिक धावक टॉमी स्मिथ, जॉन कॉलर्स, ये जो थे ये एक बहु ओलंपिक धावक थे। और जब ये ओलंपिक जीता था तो जीता, जीतने का भी रीज़न यही था कि वो दिखाना चाहता, जब जीतता है तो उसको मेडल देता है, मेडल देता है तो उसको क्या करता है, सब लोग को बुला के एक जगह मेडल देता है। जब इसको मेडल पहनाया जा रहा था तो इसको जो है ये के क्या सर झुका के झंडा थोड़ा झुका लिया, मतलब ये दोनों ये देखने में काला था तो वहाँ लोगों को पता, तो ये ये बताना चाह रहा था कि हमारे साथ भेदभाव हो रहा है। और ये जो कौन नहीं था यहाँ पे ना बच्चा, विरोधी नहीं था, तो जेड गुड्डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जेड गुड्डी। आइए निम्नलिखित का मिलान करें। पाकिस्तान क्या है भाई, इधर भाषा है, हाँ, पाकिस्तान इस्लामी, पाकिस्तान इस्लामी, हिंदुस्तान धर्मनिरपेक्ष है, इंग्लैंड प्रोस्टेट, ठीक है। प्रोस्टेट जो इंग्लैंड में थे दो धर्म के लोग थे, एक ईसाई, ईसाई और ईसाई में जो था दो तरह के लोग थे, ठीक है। दो ईसाई जो थे दो तरह के थे। अब उसमें कुछ लोग ईसाई में था जो आ, कैथोलिक मानता था, ठीक है, कैथोलिक, और एक और था क्या, प्रोस्टेट, ठीक है। ईसाई को जो है दो भाग में इंग्लैंड में जो है बांट दिया गया था, कैथोलिक और प्रोस्टेट। सत्रह नंबर देख लीजिए, सत्रह नंबर है, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है? समाज स्त्री और पुरुष के बीच लैंगिक अंतर, सॉरी जैविक अंतर, मतलब स्त्री और पुरुष में सिर्फ शरीर का फर्क है, मतलब शरीर अंग का जो है अलग अलग है, अलग अलग अंगों का अंतर है, बाकी कोई अंतर नहीं है। जो लड़की कर सक, जो लड़का काम कर सकता वो लड़की भी कर सकती है। कुछ नेगेटिव वे में कुछ बच्चे नहीं लेना, मेरे कहने का मतलब ये है कि लड़की पढ़ता है और लड़का भी पढ़ता है, लड़की भी जॉब करती है, लड़का भी जॉब करता है, लड़का गाड़ी चलाता है, लड़की भी चला रही है आपके सामने, बाइक लड़का भी चलाता है, लड़की भी बाइक हाँक रही है, हर काम कर रहा है, लड़का हीरो बन रहा है, लड़की भी हीरोइन बन रही है, लड़का नेता बन रहा है, लड़की भी नेता बन रही है, तो कहाँ आपसे कम है? नहीं कम है, ठीक है। तो सिर्फ अंतर अगर देखा जाए तो उसके शरीर बनावटी में अंतर है और कुछ नहीं, तो यह सही है। समाज द्वारा स्त्रियों पुरुषों में दी गई असमानता भूमिका, ये गलत बात है भाई, ठीक है। बालक और बालिकाओं की संख्या अनुपात, ये भी गलत है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में महिलाओं का मतदान अधिकार ना मिलना, ये गलत बात है, ठीक है। महिला का अधिकार नहीं मिलेगा लोकतांत्रिक देश में। जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है कि स्त्री और पुरुष के बीच में सिर्फ जैविक अंतर है, शरीर का बनावटी अंतर को जैविक अंतर बोला जाता है। ओके, भारत में सॉरी, भारत में यहाँ औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है, तो यहाँ पे पंचायती राज में आरक्षण की व्यवस्था है। ओके, आइए सांप्रदायिक, सांप्रदायिक का मतलब क्या हो गया? धर्म राजनीति के, धर्म राजनीति के अर्थ संबंधित निम्न कथनों पर गौर करें और सांप्रदायिक राजनीति किस पर आधार आधारित है। एक सांप्रदायिक किसको कहते हैं? सांप्रदायिक व्यक्ति कहते हैं जो अपने धर्म को दूसरे धर्म से अच्छा बतावे, सही बतावे, श्रेष्ठ बतावे। <coughs> तो सांप्रदायिक राजनीति के अर्थ संबंधित निम्न कथनों पर गौर करें और सांप्रदायिक राजनीति किस पर आधारित है? एक धर्म से दूसरे धर्म श्रेष्ठ है। ठीक है, यही होगा। अगला प्रश्न है बीस नंबर, भारतीय संविधान के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है? यह एक धर्म को राजकीय धर्म बनाता है। अरे भैया ये तो गलत है। अच्छा अच्छा, यह धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है, मतलब नहीं करने देता है, ये सही हो जाएगा, ये कौन नंबर। ठीक है, इसका नंबर क्या हो जाएगा? कौन नंबर सही होगा। यह धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है, मतलब भेदभाव नहीं करने देना चाहता हमारा संविधान बताता है, ये गलत है। इक्कीस नंबर है, पर डैश पर आधारित विभाजन सिर्फ भारत में है, जाति, धर्म और लिंग, लिंगा लिखा गया है, लिंग। ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है, सूची ए और बी का मेल कराइए। सूची ए और बी को मेल करवाते हैं, ध्यान ध्यान दीजिएगा। अधिकारों और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी मानने वाले व्यक्ति को क्या कहेंगे? इस व्यक्ति को कहेंगे नारीवाद, जो स्त्री के अधिकार और अवसरों के मामले में पुरुष के बराबरी मानने वाले व्यक्ति को नारीवाद कहेंगे। दूसरा है धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला, धर्म तो सीधी बात समझिए सांप्रदायिक, ठीक है। जाति के जातु जाति को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला जातिवाद। व्यक्तियों के बीच धार्मिक आस्था पर आधार, व्यक्तियों के बीच में धार्मिक आस्था पर आधार पर भेदभाव न करने वाले व्यक्ति को क्या बोलेंगे? धर्मनिरपेक्ष। और भारत क्या है? धर्मनिरपेक्ष देश है। और भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था कहाँ पे है? भारत में है। ओके, चलिए।
चलो भाई, ये अध्याय जो आप लोग का था, जितने भी प्रश्न उत्तर था, ये मैंने आप लोग का कंप्लीट करवा दिया। वन शॉर्टेड वीडियो था बाबू, और बीच में थोड़ा सा दिक्कतें भी हुई थी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप उसे स्किप करके बढ़ा सकते थे। अब रही बात आप लोग का जो है नेक्स्ट अध्याय भी चलेगा, टेंशन नहीं लेना आप लोग को। मैं थोड़ा तबीयत से, तबीयत मेरा ख़राब था इसलिए आप लोग का क्लास नहीं हो रहा था, लेकिन अब होगा तो और भी ज़बरदस्त होगा। और इस वीडियो को जो है आप लोग जो है एक इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर ज़रूर करें, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। This is my dialogue, मतलब ये हमारा डायलॉग रहता है लास्ट का। ओके चलो भाई, मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक आप लोग खाना पीना खाइए, मौज मस्ती कीजिए। धन्यवाद।